एवरीवन, मेरा नाम pratik jagati और आज हम Financial Instruments का part two that is question last day question revision discuss करेंगे। पहला वीडियो में हमने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। फर्स्ट वीडियो में हमने सारे कंसेप्ट रिवाइज करे थे अच्छे से पूरे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के, जहां पर मैंने कुछ कुछ क्वेश्चंस भी साथ में कराया था एंड वन आवर फोर्टी फाइव मिनट्स में हमने फटाफट से रिवीजन किया था कंसेप्ट सारा। तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। इसके अलावा मैं बता दूं, अगर आपका एग्जाम अभी पास नहीं है तो डिटेल्ड रिवीजन वीडियो भी है यूट्यूब में अपलोडेड, वो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। ये सिर्फ ओनली फॉर एग्जाम पर्पस है, जहाँ पर ज़्यादा डिटेल में हम कंसेप्ट नहीं सीखेंगे। मैं ऊपर ऊपर से बस एग्जाम पर्पस के लिए आपको सॉल्व कराऊंगा। लेकिन अगर आप रिवीजन वीडियोस देखोगे डिटेल वाला तो आपको क्लैरिटी ज़्यादा मिलेगी। और सारे क्वेश्चन के ऑडियो क्लिप्स भी जगाती डिजिटल एजुकेशन ऐप में है, तो ऑडियो क्लिप्स आपको वहाँ पर फ्री में आप एक्सेस कर सकते हो, वहाँ पर आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। ये बस एग्जाम ओरिएंटेड मैं आपको कराऊंगा, तो ये समझ लीजिएगा। यहाँ पर मेरे से बहुत ज़्यादा आप एक्सप्लेनेशन की उम्मीद मत कीजिएगा, क्योंकि मुझे एक से डेढ़ घंटे के अंदर अच्छे खासे क्वेश्चन कवर करने होंगे। तो यहाँ पर हम क्या-क्या कवर करेंगे, यूनिट वन से मैंने तीन क्वेश्चन सेलेक्ट किया जो मुझे इंपॉर्टेंट लगता है, वो डिस्कस करेंगे। यूनिट टू से twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, thirty one, thirty two, ये सारे S M लेटेस्ट two thousand twenty two S M के क्वेश्चन के, अ, इलस्ट्रेशंस में बता रहा हूँ। यूनिट थ्री से हम ये सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एंड यूनिट फोर में थर्टीन और फिफ्टीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। बाकी Comprehensive Illustration और टेस्ट नॉलेज के करीबन बारह क्वेश्चन है, उसका मैंने एक ऑलरेडी सेपरेट वीडियो में सारे क्वेश्चन डिस्कस किए हुए हैं, तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। इसके अलावा और भी कुछ कुछ क्वेश्चन है जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो वीडियो आप देख लीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। यूनिट वन पहले डिस्कस करेंगे। चलिए सबसे पहले हम यूनिट वन से इलस्ट्रेशन फाइव डिस्कस करेंगे एंड मैं ऊपर ऊपर से ही डिस्कस कराऊंगा, जल्दी जल्दी, लेट नहीं करेंगे, सारे क्वेश्चन जल्दी जल्दी करेंगे। ए लिमिटेड ने टेन लाख रुपीस का बोरोइंग लिया RBC Bank से और ये बुलेट रिपेमेंट करेगा, यानी वन शॉट में पेमेंट करेगा और एनुअल इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट है। तो टेन लाख का इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट यानी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड ये हर साल पे करेगा, है ना। और हर साल वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का इंटरेस्ट पे करेगा तो इसका हर साल जो लाइबिलिटी वो टेन लाख ही रहेगा, एग्रीड है ना, क्योंकि इंटरेस्ट जो बनेगा वो पेमेंट कर देगा। अब कंपनी क्या करे, डिफॉल्ट कर देगा at the end of fifth year, तो फोर्थ ईयर तक तो इसका लाइबिलिटी टेन लाख ही रहेगा। फिफ्थ ईयर में ये डिफॉल्ट कर देगा तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड इसमें ऐड हो जाएगा और फिर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड माइनस नहीं कर होगा क्योंकि इसने इंटरेस्ट पेमेंट नहीं किया। फिर आगे सिक्स्थ ईयर के बिगिनिंग में इसने रीशेड्यूलिंग करवाया और कंपनी ने कहा है कि आप सिक्स्थ ईयर के एंड में थर्टीन लाख रुपीस दीजिएगा ऐसे वन टाइम सेटलमेंट। तो सिक्स्थ ईयर में भी इसमें इंटरेस्ट चढ़ना चाहिए देखा जाए तो, है ना। ये कितना हो जाएगा, इलेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इस इलेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड में ट्वेल्व परसेंट चढ़ाइए।
चलिए यूनिट वन से हम पहले इलस्ट्रेशन फाइव करेंगे, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है, फटाफट करेंगे। टेन लाख रुपीस का ए लिमिटेड ने बोरोइंग किया है और ये बुलेट रिपेमेंट करेगा, यानी ये लास्ट में एक साथ ही जो प्रिंसिपल अमाउंट है लास्ट में पेमेंट करेगा और इंटरेस्ट ये हर साल देगा ट्वेल्व परसेंट। अब कंपनी ने क्या किया, फिफ्थ ईयर में डिफॉल्ट कर दिया, यानी ए लिमिटेड ने फिफ्थ ईयर में इंटरेस्ट का पेमेंट करना था क्योंकि प्रिंसिपल तो वन शॉट में होगा, तो फिफ्थ ईयर में इंटरेस्ट का पेमेंट डिफॉल्ट कर दिया और फिर रीशेड्यूलिंग कराया गया पेमेंट का सिक्स्थ ईयर के बिगिनिंग में, क्योंकि फिफ्थ ईयर के एंड में डिफॉल्ट किया है तो सिक्स्थ ईयर के बिगिनिंग में रीशेड्यूलिंग कराया। और कंपनी ए लिमिटेड से कहा गया, RBC Bank ने कहा कि आप सिक्स्थ ईयर के एंड में हमें थर्टीन लाख रुपया दीजिएगा ऐसे वन टाइम सेटलमेंट, ऐसे वन टाइम सेटलमेंट थर्टीन लाख रुपीज देना है। तो अब यहाँ पर हमें सबसे पहले पूछा गया क्या ये फाइनेंशियल लायबिलिटी है? जी हाँ, ये फाइनेंशियल लायबिलिटी है क्योंकि कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है कि मुझे पैसे देने और उसे पैसे मिलने, तो ये फाइनेंशियल लायबिलिटी है। अब आगे हम यहाँ पर पूछा है differential amount one time settlement में कुछ आ रहा है क्या? देखिए यहाँ पर मैंने बनाया हुआ, एग्जाम में नहीं बनाना, आप एग्जाम में ऐसे की तरह कर सकते हो। जीरो ईयर में मैंने टेन लाख रुपीस लिया, तो फर्स्ट ईयर में टेन लाख के साथ मुझे ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट भी देना है, तो one lakh twenty thousand interest चढ़ेगा। अब मैं पेमेंट कर दूंगा सिर्फ इंटरेस्ट का, तो बैलेंस टेन लाख हो जाएगा। फिर से टेन लाख पे इंटरेस्ट चढ़ेगा, मैं इंटरेस्ट पेमेंट कर दूंगा, बैलेंस टेन लाख। थर्ड ईयर में भी ये सिलसिला चलेगा, फोर्थ ईयर में भी ये सिलसिला चलेगा। फिफ्थ ईयर में टेन लाख पे इंटरेस्ट चढ़ेगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का ट्वेल्व परसेंट, पर मैं डिफॉल्ट कर जाऊंगा, मैं पेमेंट नहीं करूंगा। अगर मैं पेमेंट नहीं करूंगा तो मेरा इलेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड ड्यू हो जाएगा। अब सिक्स्थ ईयर में हमने रीशेड्यूलिंग करा है, अलग बात है, तो सिक्स्थ ईयर के एंड में पेमेंट होगा जो भी होगा, तो सिक्स्थ ईयर में भी इस अमाउंट पे अब इंटरेस्ट चढ़ेगा, टेन लाख पे नहीं चढ़ेगा, इलेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड पे इंटरेस्ट चढ़ेगा, कंपाउंडिंग हो गया, तो इतना अमाउंट बनेगा। लेकिन ऐसे वन टाइम सेटलमेंट आपको देना कितना है, थर्टीन लाख देना है, मतलब आपको एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है क्योंकि बन रहा है इतना अमाउंट, आप दोगे इतना अमाउंट, मतलब एक्स्ट्रा अमाउंट, एडिशनल अमाउंट आपका पड़ रहा है। ये पेनल्टी समझ लो, चार्जेस समझ लो, फोर्टी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आपको एडिशनल अमाउंट देना पड़ रहा है। तो ये क्वेश्चन हमने कर लिया। नेक्स्ट यूनिट वन से इलस्ट्रेशन सेवन डिस्कस करेंगे। ये नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है जो कि सेटल होता है in its own equity instrument. मैंने वन आवर फोर्टी फाइव मिनट्स का जो फटाफट रिवीजन कराया वहां पर भी ये क्वेश्चन कराया था, फिर से यहाँ पर डिस्कस कर लेता हूँ। ए लिमिटेड ने इन्वेस्ट किया compulsorily convertible preference shares by its subsidiary B limited, ठीक है, इशूड बाय, यानी बी लिमिटेड ने कंपलसरी कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर इशू किया है। तो देखिए कंपलसरीली कन्वर्ट होगा preference shares into equity. Under the terms of the instrument, each compulsory convertible preference shares is converted into one equity shares of B Limited at the end of five years. और इसमें डिविडेंड भी दिया जाएगा ट्वेल्व परसेंट, जिसमें डिस्क्रिशन है बी लिमिटेड की क्या वो देगा कि नहीं देगा। तो हमें क्या देखना होता है यहाँ पर, हमें ये देखना होता है दो अमाउंट, एक तो प्रिंसिपल और एक आपका हर साल डिविडेंड। तो जो डिविडेंड है वो भी डिस्क्रिशन है, तो इन केस ऑफ डिविडेंड हम कहेंगे डिस्क्रिशन है, कोई ऑब्लिगेशन नहीं, तो ये इक्विटी होगा।
क्योंकि पेमेंट करने का कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन, मन किया तो देगा, नहीं मन किया तो नहीं देंगे। और अगर प्रिंसिपल अमाउंट की बात करें तो ये कंपल्सरीली कन्वर्ट होगा, कंपल्सरीली कन्वर्ट होगा, और वो भी into fixed number of shares. अगर वेरिएबल नंबर ऑफ शेयर्स होता ना तब तो हम इसे लाइबिलिटी कहते हैं, फाइनेंशियल लाइबिलिटी। मैंने आपको समझाया था नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में अगर फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स में कन्वर्ट होगा तो वो इक्विटी होता है। नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में अगर वेरिएबल नंबर ऑफ शेयर्स में कन्वर्ट होगा तो वो फाइनेंशियल लाइबिलिटी होगा। और डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में fixed for fixed test pass हुआ इक्विटी, यानी fixed consideration fixed number of shares, तब इक्विटी। और अगर फिक्स नंबर ऑफ कंसीडरेशन और फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स नहीं है, दोनों में से कोई भी वेरिएबल है, तब वो फाइनेंशियल लाइबिलिटी हो जाएगा। तो जबकि यहाँ पर डिविडेंड भी आपका डिस्क्रिशन है इक्विटी, और प्रिंसिपल में भी फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स है, क्योंकि बोल दिया ना वन इक्विटी शेयर दिया जाएगा for every every convertible preference shares, one equity share दिया जाएगा, यानी फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स है, यानी ये इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है। नेक्स्ट अब हम illustration 8 डिस्कस करेंगे। टारगेट लिमिटेड ने यहाँ पर 10 लाख रुपीस का बोरिंग लिया है जेड लिमिटेड से, और जेड लिमिटेड यहाँ पर अरेंजमेंट करता हुए Target Limited for the settlement of the loan against issue of a certain number of equity shares, यानी नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स दिया जाएगा हुज वैल्यू इक्वल्स रुपीज 10 लाख, और इस पर्पस के लिए फेयर वैल्यू उस टाइम का देखा जाएगा। तो नहीं पता फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स नहीं है क्योंकि 10 लाख रुपीस का शेयर्स दिया जाएगा, लेकिन शेयर का फेयर वैल्यू फ्यूचर में कितना होगा उस पर डिपेंड करेगा। अगर शेयर का फेयर वैल्यू 200 हुआ तो नंबर ऑफ शेयर्स अलग आएगा, अगर शेयर का फेयर वैल्यू 300 हुआ तो नंबर ऑफ शेयर्स अलग आएगा, यानी नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पर फिक्स नहीं है। तो ये नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है पर variable number of shares issue किया जाएगा, तो ये क्या होगा, फाइनेंशियल लाइबिलिटी हो जाएगा। तो यहाँ पर यूनिट 1 में इतना ही क्वेश्चन काफी रहेगा। अब नेक्स्ट UNIT 2 डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट UNIT 2 में हम illustration 25 करेंगे। मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ। अगर किसी को सारे क्वेश्चंस देखने करने तो उसके ऑडियो क्लिप्स हमारे एप्लीकेशन जगाती डिजिटल एजुकेशन में है, F R S F M revision folder के अंदर मिल जाएगा। वहाँ पर सारे क्वेश्चंस का हमने ऑडियो क्लिप्स डाला हुआ है। तो यहाँ पर तो हम सिलेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे। चलिए illustration 25 देखते हैं। ए लिमिटेड ने सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया हुज डिटेल्स आर डिस्क्राइब बिलो। ध्यान रखिए, हम जनरली हम सिक्योरिटी डिपॉजिट करते हैं उसमें हमें इंटरेस्ट नहीं मिलता है। जैसे मैंने भी अपने मकान मालिक को लाख रुपए का सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया हुआ है, तो थोड़ी ना वो मुझे इंटरेस्ट दे रहा है, नहीं दे रहा है ना। Whose details are described below. Make necessary journal entries for accounting of the deposit. First year का करना है और लास्ट ईयर का करना है। और मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है 12%। देखिए फर्स्ट अप्रैल 2000 को डिपॉजिट किया और फिनिशिंग डेट होगा 31 मार्च 2006, यानी 5 साल के बाद। और हम कुछ लीज पे ले रहे हैं जिसके चलते हम सिक्योरिटी डिपॉजिट दे रहे हैं, और वो लीज पीरियड 5 इयर्स का, डिस्काउंट रेट यानी मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट 12% है, सिक्योरिटी डिपॉजिट हम 10 लाख रुपीस दे रहे हैं। तो आपको एक चीज मैं बता देता हूँ, चलिए पहले तो ये समझा देता हूँ यहाँ पर इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा।
फर्स्ट ईयर में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, सेकेंड ईयर में भी नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट हमें मिलेगा ही नहीं। हम जो आज टेन लाख रुपया दे रहे हैं, टेन लाख रुपीस आज हम जो पे कर रहे हैं, वो फिफ्थ ईयर के एंड में हमें मिलेगा टेन लाख रुपीस। तो इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा? इसका प्रेजेंट वैल्यू होगा ट्वेल्व परसेंट से पुल करेंगे five six seven four two seven. तो अल्टीमेटली हमारा पैसा जा रहा है यहाँ पर, तो टू बैंक होगा, टू बैंक होगा five six seven, sorry to bank तो पैसा कितना जा रहा है हमारा, टेन लाख रुपीज जा रहा है, तो टू बैंक में टेन लाख रुपीज गया। लेकिन हम फाइनेंशियल एसेट जो दिखाएंगे वो five six seven four two seven का ही दिखाएंगे, है ना। Financial asset five six seven four two seven का दिखाएंगे, तो बाकी क्या दिखाएंगे? बाकी हम अदर एसेट दिखाते हैं या फिर पीएल में चार्ज करते हैं। अब बोलोगे सर इक्विटी लाइबिलिटी, देखिए जब आप पैसे दोगे ना तो फाइनेंशियल एसेट होगा, और अगर एक्स्ट्रा ज्यादा पैसे दिए तो वो रिमेनिंग पैसा अदर कोई एसेट हो सकता है या फिर एक्सपेंसेस हो सकता है। लेकिन जब हम पैसे लेते हैं उधार तो फाइनेंशियल लाइबिलिटी और इक्विटी क्लासीफाई होता है। यानी पैसे देते समय, इन्वेस्टमेंट करते समय कभी भी फाइनेंशियल लाइबिलिटी इक्विटी नहीं होता है। पैसे देते समय फाइनेंशियल एसेट होगा और अदर एसेट या एक्सपेंसेस होगा। लेकिन जब आप पैसे लोगे तब आपका, अगर मान लीजिए मैंने पैसे लिए टेन लाख रुपीस और मुझे लौटाना एट लाख रुपीस ही है, तो मेरा फाइनेंशियल लाइबिलिटी एट लाख ही होगा। अब टू लाख तो लौटाना नहीं है तो मैं उसे इक्विटी में डाल दूंगा कि ये पैसा टू लाख लिया हुआ है जो कभी देना नहीं है, तो ये टू लाख मेरा इक्विटी हो जाएगा। तो इसलिए समझिएगा फाइनेंशियल लाइबिलिटी और इक्विटी अलग रास्ते में और फाइनेंशियल एसेट और अदर एसेट अलग रास्ते में। फाइनेंशियल एसेट के अंदर कभी भी इक्विटी लाइबिलिटी नहीं आएगा। तो यहाँ पर आप देखिए फाइनेंशियल एसेट में अदर एसेट आएगा। अब अदर एसेट या फिर एक्सपेंस कुछ भी हो सकता है, वो हमें देखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर ज्यादा पैसा दे रहे हैं ना, टेन लाख हमें देना चाहिए इतना ही। देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट हमारे इतने का ही हो रहा है, हम दे रहे इतना, हम ज्यादा पैसा क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हम लीज पे दे रहे हैं। तो हम लीज पे दे रहे हैं, लीज पे ले रहे हैं, तो वो लीज का खर्च है। अब ये लीज का खर्चा है तो हम ओवर the lease term दिखाएंगे। तो आज के डेट में हम प्रीपेड लीज मान लेंगे, four three two five seven three हम क्या मान लेंगे, प्रीपेड लीज मान लेंगे, और इसे ओवर the lease period हम एमोटाइज करेंगे। तो वही देखिए आप, security deposit, prepaid lease expense, ये भी एसेट ही होगा, ये ये फाइनेंशियल एसेट है ये तो, है ना, तो बैंक दिखा देंगे। और ये prepaid lease over the period आपका एमोटाइज होगा। अब देखिए ईयर वन में क्या होगा, ईयर वन में फाइनेंशियल एसेट पे इंटरेस्ट चढ़ेगा। ये टेन लाख को पुल किया ट्वेल्व परसेंट से, तो हर साल इस पे ट्वेल्व परसेंट चढ़ेगा, तब ये ऑटोमेटिकली फिफ्थ ईयर के एंड में टेन लाख बन जाएगा और टेन लाख रिसीव हो जाएगा। तो अब देखिए फर्स्ट ईयर में जो फाइनेंशियल एसेट है इस पे इंटरेस्ट चढ़ेगा, तो इंटरेस्ट इनकम है तो इंटरेस्ट इनकम क्रेडिट हो गया जो कि पीएल में जाएगा, क्रेडिट हो गया। तो आपका five six seven four two seven पे ट्वेल्व परसेंट आप कीजिए, इतना ही आएगा, है ना। ये five six seven four two seven का ट्वेल्व परसेंट है। तो ये इंटरेस्ट इनकम है, हम इतना दिखा देंगे financial asset to interest income जो कि पीएल में जाएगा। और आपका जो प्रीपेड लीज है ना, ये ये पांच सालों में एमोटाइज होगा। तो आप इसको कीजिए four three two five seven three divide by five कीजिए, ये डेप्रिसिएशन लिखा हुआ है, पर डेप्रिसिएशन से ज्यादा बेटर वर्ड मुझे एमोर्टाइजेशन लगता है। एमोर्टाइजेशन होगा टू प्रीपेड लीज एक्सपेंस, और ये एमोर्टाइजेशन भी कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा, पीएल में डेबिट हो जाएगा। तो ऐसे करके हर साल आप ये एंट्री पास करोगे। नेक्स्ट ईयर भी आप इंटरेस्ट चढ़ाओगे, ये अमाउंट और ये दोनों मिला के क्यूमुलेटिव अमाउंट पे इंटरेस्ट चढ़ाओगे। ऐसे करते करते आप फिफ्थ ईयर तक इंटरेस्ट चढ़ाओगे। तो फिफ्थ ईयर में भी देखिए security deposit to interest income आया आपका, क्यूमुलेटिव कंपाउंडिंग होते हुए आएगा तो फिगर अलग आएगा, है ना, और ज्यादा डीप नहीं जा रहा मैं। और फिफ्थ ईयर के एंड में अल्टीमेटली क्या बन जाएगा, टेन लाख रुपीस बन जाएगा और टेन लाख रुपीस हमें रिसीव हो जाएगा। तो bank account to financial asset जो कि सिक्योरिटी डिपॉजिट है टेन लाख रुपीस का, और एमोर्टाइजेशन तो हर साल हो गई, ये eight six five one five amortisation हर साल हो गई। और आप कैलकुलेटर में चेक कर सकते हो, five six seven four two seven plus twelve percent plus twelve percent या फिर five six seven four two seven into twelve percent कीजिए, six eight zero nine one आएगा, प्लस इक्वल कीजिए, फिर इंटू ट्वेल्व परसेंट कीजिए, आपका दूसरा वाला आ जाएगा प्लस इक्वल, फिर into twelve percent plus equal, फिर into twelve percent plus equal, फिर इंटू ट्वेल्व परसेंट कीजिए, लास्ट वाला one zero seven one four two आ रहा है क्या, हाँ one zero seven one four three आ रहा है आपका। तो हर साल आप इसी तरीके से आप एंट्री पास करोगे और आपका अल्टीमेटली लास्ट में पैसा आ जाएगा। तो कुल मिला के आपको दिमाग में क्या रखना है, एंट्री क्या होगा यहाँ पर, फाइनेंशियल एसेट यानी सिक्योरिटी डिपॉजिट, है ना, ये आपका पहला एंट्री तो पास कर ही दिया मैंने जीरो ईयर का, टू इंटरेस्ट इनकम ये पीएल में जाएगा, है ना, और एमोर्टाइजेशन करोगे तो एमोर्टाइजेशन ये पीएल में जाएगा टू प्रीपेड लीज रेंट, ये हर साल आप एंट्री पास करोगे और लास्ट में आपका फाइनेंशियल एसेट जो है वो टेन लाख का बन जाएगा और आपको पैसा जब रिसीव हो जाएगा तो आप उसको क्रेडिट कर देना bank to financial asset ten lakh rupees, है ना, बात खत्म। एंड ये क्वेश्चन भी आई होप आप आराम से आप कर लोगे। चलिए नेक्स्ट illustration 26 करेंगे हम। और मैंने आपको याद है आपको पढ़ाया था वो one hour forty five minutes वाला, वो बहुत जरूरी है वीडियो, उसमें कंसेप्ट सारे क्लियर हो जाते हैं। तो मैंने वहां पर समझाया था कि आप amortise cost method F B T P L, F B T O C accounting कर सकते हो फाइनेंशियल एसेट्स के केस में, लेकिन F B T P L accounting करोगे तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट हमेशा पीएल में जाएगा, बट एफबीटीओसीआई और एमोर्टाइज कॉस्ट अकाउंटिंग में ट्रांजेक्शन कॉस्ट फाइनेंशियल एसेट से ऐड हो जाता है। और एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड में हम फेयर वैल्यू चेंजेस कंसिडर नहीं करते, लेकिन एफबीटीपीएल और एफबीटीओसीआई में फेयर वैल्यू चेंजेस को कंसिडर करते हैं। और एफबीटीपीएल में फेयर वैल्यू चेंजेस पीएल में जाते हैं, एफबीटीओसीआई में फेयर वैल्यू चेंजेस ओसीआई में जाते हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन अब डिस्कस करते हैं। ए लिमिटेड इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया टेन लाख टेन थाउजेंड रुपीज का, ट्रांजेक्शन कॉस्ट भी फाइव हंड्रेड रुपीज का लगा, बता दिया एफबीटीपीएल। तो बताइए एफबीटीपीएल है तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट क्या फाइनेंशियल एसेट से ऐड होगा कि पीएल में जाएगा? ये पीएल में जाएगा सीधा, है ना, फाइनेंशियल एसेट से ऐड नहीं होगा। तो इनिशियल एंट्री क्या होगा हमारा, फाइनेंशियल एसेट हम दिखाएंगे टेन थाउजेंड का ही, ठीक है, और आपका टू बैंक आपका टेन थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। और ये जो ट्रांजेक्शन कॉस्ट है ये आपका पीएल में जाएगा, टू बैंक जो पाँच सौ रुपये गया ये आपका पीएल में जाएगा अल्टीमेटली। तो अब नीचे देख सकते हो इन्होंने फाइनेंशियल एसेट को टेन थाउजेंड रुपीज ही दिखाया, टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड नहीं दिखाया। ट्रांजेक्शन कॉस्ट अलग से दिखाया जो कि पीएल में जाएगा पाँच सौ रुपये का, और पैसे तो दस हजार पाँच सौ दिए, ट्रांजेक्शन कॉस्ट का भी पाँच सौ रुपये दिया, पर ट्रांजेक्शन कॉस्ट जो है पीएल में ट्रांसफर कर दिया इन्होंने। लेकिन अगर एफबीटीओसी अकाउंटिंग होता तो investment in equity assets, sorry investment in equity assets, हाँ ये फाइनेंशियल एसेट जो है इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स, ये फाइनेंशियल एसेट्स आपका पूरा का पूरा टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड दिखाते हैं। अगर एफबीटीओसी अकाउंटिंग होता तो तब ट्रांजेक्शन कॉस्ट ऐड हो जाता है फाइनेंशियल एसेट में। और फिर आगे देखते हैं, आगे इन्होंने क्या बोला, फेयर वैल्यू बाद में इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड हो गया। तो देखिए ट्रांजेक्शन कॉस्ट तो ऐसे भी पीएल में दिखाया हुआ है, फिलहाल हमारा फाइनेंशियल एसेट्स कितने का, टेन थाउजेंड का है, और बाद में फेयर वैल्यू इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड हो जाएगा, यानी फेयर वैल्यू चेंज कितने का हुआ, one thousand two hundred. F B T P L में फेयर वैल्यू चेंज कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा। तो अब ऐसे दिखा सकते हो सीधा फाइनेंशियल एसेट्स टू पीएल आप दिखा सकते हो ट्वेल्व हंड्रेड। इन्होंने क्या किया, फाइनेंशियल एसेट्स बोल रहा हूँ मतलब इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी एसेट्स, ये फाइनेंशियल एसेट्स ही तो है। तो financial assets to fair value gain दिखाया, फिर फेयर वैल्यू गेन को पीएल में ट्रांसफर किया। देखा जाए तो ये एंट्री तो अपने आप ही कट जा रहा है, डेबिट क्रेडिट हो गया, अल्टीमेटली बचेगा फाइनेंशियल एसेट्स टू पीएल ही। पर आप भी एग्जाम में क्या करना, ऐसे ही दिखा देना financial assets to fair value gain, फिर फेयर वैल्यू गेन को पीएल में ट्रांसफर कर देना, दैट्स इट, बात खत्म, ट्वेल्व हंड्रेड कर देंगे। लेकिन अगर ये सेम क्वेश्चन ओसीआई का होता तो जैसे मैंने फाइनेंशियल एसेट्स को ऑलरेडी टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में दिखा हुआ है, इसमें इंक्लूड है ट्रांजेक्शन कॉस्ट, है ना, तो टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का फाइनेंशियल एसेट्स है। अब आगे इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड हो गया तो सेवन हंड्रेड से फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ेगा और ये आप ओसीआई में ट्रांसफर करोगे क्योंकि एफबीटी ओसीआई अकाउंटिंग हो रहा है। इसमें भी दो एंट्री पास कर सकते हो, financial assets to fair value change seven hundred, फिर fair value change to OCI seven hundred, और फाइनेंशियल एसेट्स बोल रहा हूँ मतलब इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी एसेट्स। तो मैंने दोनों बता दिया इसमें, आपका एफबीटीपीएल और एफबीटीओसी अकाउंटिंग दोनों समझा दिया। एक और चीज मैं आपको बता दूं तो पिछले क्वेश्चन में अगर इक्विटी शेयर्स के मामले में, जैसे कि इक्विटी शेयर्स हैं, इक्विटी शेयर्स के मामले में आप एफबीटीओसी अकाउंटिंग तभी करते हो जब आप इरिवोकेबल ऑप्शन लेते हो, और अगर आपने इरिवोकेबल ऑप्शन लेके ओसीआई अकाउंटिंग किया है तो ये ओसीआई कभी भी आपका रिक्लासीफाई नहीं होगा टू पीएल। ये लास्ट में ओसीआई कहाँ जाएगा, रिटेन अर्निंग में जाएगा, यानी रिसाइकलिंग अलाउड नहीं होता है यहाँ पर। illustration 27, ये भी एफबीटीओसी अकाउंटिंग, यहाँ पर भी देखिए इक्विटी शेयर में आपने इन्वेस्टमेंट किया है नाइनटीन परसेंट, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज नहीं किया। अगर सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस होता तो ऐसे सिचुएशन में ind as 27 लगाते, कॉस्ट और ind as 109, वो हम बात नहीं करेंगे अभी, वो ind as 27 में बात करना है और ind as 28 लगता है ना इक्विटी मेथड, जबकि CFS में हम इसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि एक्सरसाइज नहीं है। इन्वेस्टमेंट आपने फाइव लाख रुपीज का किया टेन थाउजेंड शेयर्स पे, और यहाँ पर ट्रांजेक्शन कॉस्ट वगैरह दिया हुआ नहीं, अगर दिया हुआ रहता तो ऐड हो जाता है एफबीटीओसी अकाउंटिंग में। तो हम इनिशियली क्या दिखाएंगे, फाइनेंशियल एसेट पांच लाख रुपए का दिखाएंगे, टू बैंक 5 लाख रुपए, है ना। तो देखिए अब फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी एसेट्स मतलब फाइनेंशियल एसेट ना, तो बैंक 5 लाख रुपए दिखा दिया। अब बाद में क्या हुआ, फेयर वैल्यू 45 हो गया 10,000 शेयर्स का, यानी बाद में फेयर वैल्यू 4,50,000 हो गया। तो फाइनेंशियल एसेट्स आपका गिर चुका है 50,000 से, तो हम क्या कहेंगे, नुकसान। अब ओसीआई अकाउंटिंग है तो नुकसान कहाँ जाएगा, ओसीआई में जाएगा, यानी ओसीआई टू फाइनेंशियल एसेट हो जाएगा। या फिर हम इसकी जगह ऐसे दिखाएंगे fair value change to financial asset, फिर OCI to fair value change कर देंगे, यानी फेयर वैल्यू चेंज को ओसीआई में ट्रांसफर कर देंगे। तो वही किया इन्होंने, fair value loss to financial asset, ये इन्वेस्टमेंट फाइनेंशियल एसेट ही है, और फिर आपका OCI to fair value change, है ना। तो आप या तो सीधा ओसीआई टू फाइनेंशियल एसेट दिखा सकते हो, पर एग्जाम में मत दिखाना। एग्जाम में आप है ना वो डबल एफ वैसे ही करना, fair value change to financial asset, फिर फेयर वैल्यू चेंज को ओसीआई में ट्रांसफर कर देना, ठीक है। 50,000 का बस बात खत्म, सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट illustration 28 भी प्रैक्टिकल है, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि लास्ट टाइम ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है। एंड फिर भी अगर आपको करना है तो यूट्यूब में इसका वीडियो मैंने डाला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इसका, आप वहां से देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको। सो illustration 28 का मैंने सॉल्यूशन यहाँ पर रख दिया है एंड डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहाँ से 28, अभी मई 2022 के लिए तो अब इसे छोड़ दीजिए क्योंकि लास्ट टाइम आया, करने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, illustration 31 और illustration 32 इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आपको करके जाना है। तो illustration 31 तो मैं अभी आपको यहाँ पर रिवाइज करा दूंगा फटाफट से, लेकिन मैं आपको बता दूं यूट्यूब में 28, 31, 32 तीनों का वीडियो एक साथ डला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप वहां से 28 तो मत देखिएगा, 31, 32 देख लीजिएगा। अगर आपको 31 यहाँ से समझ आ जाए तो सिर्फ वहां से 32 देख लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ बहुत तेजी से 31 कराऊंगा और वहां पर अच्छे से कराया हुआ है। चलिए, ए लिमिटेड ने बोरोइंग किया है, यानी फाइनेंशियल लायबिलिटी होगा 10,000 रुपीज का, है ना। इक्विटी भी हो सकता है, पर बोरोइंग किया तो फाइनेंशियल लायबिलिटी हो अगर पैसे चुकाने हैं तो। इंटरेस्ट रेट है 10%, लोन प्रोसेसिंग फी यानी ट्रांजेक्शन कॉस्ट है 500 रुपीज का, और लोन पेएबल है आफ्टर 5 इयर्स, मतलब फाइनेंशियल लायबिलिटी है। अब देखिए 10,000 का लोन लिया है, फर्स्ट अप्रैल 2001 को 31 मार्च 2006 को चुकाना है, यानी 5 साल के बाद चुकाना है। इंटरेस्ट हमें हर साल 10% देना पड़ेगा और इंटरेस्ट जो चार्ज होगा वो ईयरली चार्ज होगा, और ट्रांजेक्शन कॉस्ट 500 है। How would loan be accounted in the books of A limited. तो यहाँ पर कुछ बोला नहीं गया है, एफबीटीपीएल वगैरह कुछ भी नहीं बोला गया, और ये सिंपल आपका लोन है तो हम इसे मान सकते हैं कि यहाँ पर हम एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड करेंगे। फाइनेंशियल लायबिलिटी में एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड और एफबीटीपीएल दोनों में से किया जाता है, लेकिन एफबीटीपीएल तब करते जब हेल्ड फॉर ट्रेडिंग होता है या कंटिंजेंट कंसिडरेशन का केस है या अकाउंटिंग मिसमैच है। तो यहाँ पर हम एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड से अकाउंटिंग कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देखिए फाइनेंशियल लायबिलिटी टेन थाउजेंड रुपीज का है, five hundred transaction cost financial liability में माइनस होते हैं, फाइनेंशियल एसेट्स में ट्रांजेक्शन कॉस्ट ऐड होते हैं। तो नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का हम फाइनेंशियल लायबिलिटी इनिशियली रिकॉग्नाइज करेंगे, बैंक अकाउंट भी हमारा उतना कम हो जाएगा। तो अब हमें इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालना पड़ेगा क्योंकि ट्रांजेक्शन कॉस्ट हमने एडजस्ट किया है और इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट मैंने यहाँ पर निकाला है, मैं आपको अभी नहीं निकालना सिखाऊंगा, मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालना आता है, ठीक है। तो इलेवन पॉइंट फोर टू परसेंट हमने, इलेवन पॉइंट थ्री सेवन परसेंट हमने निकाला है जो आईसीए ने हमने निकाला और आईसीए ने इलेवन पॉइंट फोर टू परसेंट लिया, तो आईसीए के हिसाब से ले लिया, पर मोर एक्यूरेट इलेवन पॉइंट थ्री सेवन परसेंट है। तो क्या होगा, जो लाइबिलिटी है उस लाइबिलिटी में हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा, लाइबिलिटी में हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा। मैंने आपको दिखाया भी यहाँ पर, देखिए नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का फाइनेंशियल लाइबिलिटी होगा नेट लोन जो हमारा ट्रांजेक्शन कॉस्ट एडजस्ट करने के बाद। अब इसमें इलेवन पॉइंट फोर टू परसेंट से हर साल इंटरेस्ट का चार्ज चढ़ेगा जो कि पीएल में चार्ज होगा। इंस्टॉलमेंट हम पेमेंट करेंगे हर साल थाउजेंड रुपीज का जो कि बैंक से कम होगा, तो इंटरेस्ट चढ़ेगा बैंक से कम होगा, इंटरेस्ट चढ़ेगा बैंक से कम होगा और एंड में हम पूरा का पूरा पैसा दे देंगे। तो ये मैंने पूरा हिसाब यहाँ पर दिखा के रखा हुआ है जो हमारा कैश आउटफ्लो होगा। देखिए हम हर साल तो टेन परसेंट इंटरेस्ट देंगे, हम तो फेस वैल्यू पे देंगे, तो टेन थाउजेंड का टेन परसेंट इंटरेस्ट यानी हर साल हम थाउजेंड रुपीज का इंटरेस्ट देंगे हर साल, और लास्ट में टेन थाउजेंड रुपीज हम चुका देंगे। तो यही तो हमारा कैश फ्लो से जो आउटफ्लो होगा, इसी का प्रेजेंट वैल्यू इस रेट से हम पुल करेंगे कि नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाए, क्योंकि हमारा इनिशियल रिकॉग्निशन नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में होगा, तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट आ जाएगा हमारा, और वही हम नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में हर साल चढ़ाएंगे। तो वही चीज यहाँ पर इन्होंने भी वही किया, इलेवन पॉइंट फोर टू परसेंट पहले निकाला और फिर बाद में इन्होंने टेबल बना के दिखा दिया नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में इलेवन पॉइंट फोर टू परसेंट इंटरेस्ट चढ़ेगा जो कि पीएल में चार्ज होगा, रीपेमेंट होगा थाउजेंड रुपीज का हम पेमेंट करेंगे, क्लोजिंग बैलेंस आएगा। वैसे हर साल चलेगा, लास्ट में सिलसिला जीरो हो जाएगा आपका। तो यही आपको टेबल आपको बना के दिखाना है कि लोन कैसे अकाउंटिंग होगा और आईआरआर आपको निकालना है, बस ये दो चीजें करना है। इसका पूरा सॉल्यूशन मैंने नीचे रखा हुआ है, मैंने इसलिए कहा था मैं डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा आपको, अगर डिटेल करना है तो आप वहां पर वीडियो को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। इलस्ट्रेशन थर्टी टू भी वैसा ही क्वेश्चन है, थोड़ा सा अलग है यहाँ पर कहानी। देखिए मैं यहाँ पर भी थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। टेन थाउजेंड रुपीज का लोन दिए, लोन प्रोसेसिंग फी फाइव हंड्रेड है, तो आप इनिशियली कितने का दिखाओगे, नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का दिखाओगे, क्योंकि ट्रांजेक्शन कॉस्ट एडजस्ट हो जाएगा। अब लोन जो पेबल है ना वो फोर हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में पेमेंट होगा, यानी छह छह महीना में हम लोन का पेमेंट करेंगे, जो प्रिंसिपल अमाउंट है, प्रिंसिपल अमाउंट छह छह महीना में पेमेंट होगा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड करके, इंटरेस्ट नहीं, प्रिंसिपल अमाउंट टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड करके पेमेंट होगा। इंटरेस्ट के बारे में बताएगा कैसे पेमेंट होगा। तो यहाँ पर आप देखिए रीपेमेंट जो प्रिंसिपल है वो तो आपका छह छह महीना से हो जाएगा, और इंटरेस्ट जो है ये ट्वेल्व परसेंट का इंटरेस्ट रेट चार्ज है, ये इंटरेस्ट बोला कि क्वार्टरली चार्ज किया जाएगा। तो क्वार्टरली चार्ज किया जाएगा यानी क्वार्टरली हमें टाइम पीरियड निकालना पड़ेगा। ऐसे तो थ्री परसेंट करके भी कर सकते थे, पर हम टाइम पीरियड निकाल के करेंगे क्योंकि आईसीए ने भी वैसे टाइम पीरियड किया। तो मैंने यहाँ पर पूरा कैलकुलेशन दिखाया। देखिए नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लोन इनिशियली दिखाएंगे, अब इस पे इंटरेस्ट चढ़ाया जाएगा पहले तीन महीने, तो क्योंकि तीन तीन महीना में इंटरेस्ट चढ़ेगा है ना क्वार्टरली, तो इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व बारह महीने का सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट है।
है ना। तो तीन महीने का क्या होगा, nine thousand five hundred into sixteen point six percent three by twelve. पर थ्री बाई ट्वेल्व की जगह आईसीएआई ने क्या किया है, नाइन्टी डेज पकड़ा है, यानी ninety by three sixty five, ninety by three sixty five आपको लेना पड़ेगा नाइन्टी डेज के हिसाब से। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ninety by three sixty five करना पड़ेगा आपको यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसे करके आपका इंटरेस्ट निकलेगा और इंटरेस्ट का पेमेंट भी हम क्या करेंगे, क्वार्टरली कर देंगे। तो इंटरेस्ट का पेमेंट थ्री हंड्रेड हमने क्वार्टरली कर दिया, क्योंकि इंटरेस्ट तो क्वार्टरली आपको पे करना ही है, तो बैलेंस इतना बचेगा। अब नेक्स्ट थर्ड मंथ में भी आपका बैलेंस में इंटरेस्ट चढ़ेगा सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट करके थ्री बाई ट्वेल्व, पर आईसीएआई ने नाइन्टी टू डेज होता है तो ninety two by three sixty five करके निकाला। तो यहाँ पर इस तरीके से इंटरेस्ट आपका आ, इतना ऐड हो जाएगा फाइनेंशियल लायबिलिटी में। हम पेमेंट करेंगे इंटरेस्ट का कितना पेमेंट, तो हम जो फेस वैल्यू में आपका थ्री परसेंट बनता है थ्री हंड्रेड ही पेमेंट करेंगे, थ्री हंड्रेड पेमेंट होगा और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी तो हर छः छः महीना में पेमेंट होगा। तो यहाँ पर मैं इसको अभी नहीं कराता हूँ, बेटर रहेगा। मैंने एक ओवरव्यू दिया है पर मैं नहीं कराना चाहता, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप वहां से कीजिए, आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। और अगर आपने ऑलरेडी किया हुआ है तो आपको समझ में आ गया कि आपको किस तरीके से करना है। एंड इसका देखिए कैश फ्लोज भी मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है। हम टेन थाउजेंड रुपीज़ ले रहे हैं, ट्रांजेक्शन कॉस्ट माइनस होगा तो नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लोन दिखाएंगे। अब इंटरेस्ट तो फेस वैल्यू पे चढ़ता है, हर साल हर तीन तीन महीना में हम इंटरेस्ट देंगे। तो पहला दो बार तीन तीन महीना में तो थ्री हंड्रेड थ्री हंड्रेड करके देंगे टेन थाउजेंड का ट्वेल्व परसेंट तीन महीने का, सॉरी टेन थाउजेंड का सिक्सटीन परसेंट तीन महीने का है ना, ट्वेल्व परसेंट है, सॉरी ट्वेल्व परसेंट ही तो है, हाँ ट्वेल्व परसेंट, टेन थाउजेंड का ट्वेल्व परसेंट तीन महीने का हम दे देंगे इतना इतना। अब छह महीने के बाद प्रिंसिपल पेमेंट भी होगा, तो नेक्स्ट आगे जाके इंटरेस्ट जो चढ़ेगा वो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में चढ़ेगा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पेमेंट कर दिया। तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में हम इंटरेस्ट चढ़ाएंगे ट्वेल्व परसेंट तीन महीने का। अब नेक्स्ट आगे जाके ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और पेमेंट हो जाएगा तो फाइव थाउजेंड में इंटरेस्ट चढ़ेगा, फिर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और चढ़ हो जाए पेमेंट हो जाएगा तो लास्ट में आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में ही सिर्फ इंटरेस्ट चढ़ेगा। तो ये कैश फ्लो है। तो हमें इसे ऐसे रेट से पुल करना है कि नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ जाए और वही सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट आईसीएआई ने दिया हुआ हमें निकालने की जरूरत नहीं है। और इसका तीन महीने का इफेक्टिव बनता है फोर पॉइंट वन फाइव परसेंट तीन महीने का इफेक्टिव बनता है। हालांकि ये सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट करके डेज हिसाब से कर रहे हैं, तो उस डेज हिसाब से आप ऐसे कर सकते हो। आप उस वीडियो को रेफर कीजिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा, इसलिए मैं यहाँ पर इसे ज़्यादा नहीं पढ़ाना चाहता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, जरूर से कर लीजिएगा। नेक्स्ट अगर आप क्वेश्चन बैंक में देखोगे तो यहाँ पर UNIT 2 में इलस्ट्रेशन थर्टी सिक्स से लेके इलस्ट्रेशन thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, ये सारे illustration reclassification of financial asset का है, यानी एफ बी टी पी एल से एफ बी टी ओ से एमोटाइज कॉस्ट से एफ बी टी पी एल। ये जो मैंने कंसेप्ट रिवीजन वीडियो डाला था ना वन आवर फोर्टी फाइव मिनट का, जो मैंने कल डाला था, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। उसमें मैंने ये सारे छह के छह क्वेश्चन कंसेप्ट के साथ समझाए हुए हैं। तो अभी वो वन आवर फोर्टी फाइव मिनट वाला वीडियो तो आपने श्योर देखा ही होगा, तो उसे करने की जरूरत नहीं है, हम उसे नहीं करेंगे। और फिर आगे अभी इम्पेयरमेंट के क्वेश्चन है इलस्ट्रेशन forty two, forty three and forty four, तीन क्वेश्चन इम्पेयरमेंट के, ये हम तीनों क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे।
चलिए illustration 42 करते हैं। ऐसे तो मैंने Impairment of फाइनेंशियल एसेट में बहुत कुछ समझाया था ताकि आपको लॉजिकली समझ आ सके, पर अभी हम ज़्यादा लॉजिक की बात नहीं करेंगे, अभी मैं फटाफट एग्जाम ओरिएंटेड आपको सॉल्व कराऊंगा। तो यहाँ पर आप देखिए, एंटिटी ए ने 10 ईयर एमोटाइजिंग लोन दिया है 1 मिलियन करेंसी यूनिट, यानी 10 लाख अमाउंट हो गया ना, 10 लाख अमाउंट हो गया, 1 मिलियन यानी 10 लाख हो गया। Taking into consideration the expectation for instrument with similar credit risk and supportable information, the credit risk for the borrower and the economic output for the next 12 months, Entity A estimates that the loan at initial recognition has a probability of 0.5% over the next 12 months. Entity A also determines that changes in the 12 months period are a reasonable approximation of the changes in the lifetime probability of default for determining whether there has been a significant वगैरह वगैरह बोला, और लॉस गिवन डिफॉल्ट हमें दे दिया 25%। अब मेरी बात समझिए, 10 लाख का आपका लोन है आउटस्टैंडिंग, लॉस गिवन डिफॉल्ट दे दिया। लॉस गिवन डिफॉल्ट आपको पता होगा ये क्या, ये एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस इसे कहते हैं। और एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस कौन सा, लाइफ टाइम वाला, life time, life time expected credit loss कहते हैं। कितना है, 25% है। तो बताइए लाइफ टाइम अगर मैं एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस आपसे पूछूं तो कितना होगा, 10 लाख का 25% आपका लाइफ लॉस गिवन डिफॉल्ट दिया हुआ है, यानी 2,50,000 आपका लाइफ टाइम ईसीएल है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है ना कि लाइफ टाइम ईसीएल बताओ, तो हम बता देते कितना, 2,50,000, और यही हमारा पूरा का पूरा लगेगा ओवर द पीरियड पूरा का पूरा। लेकिन इन्होंने हमसे बोला है कि पूछा है कि 12 मंथ्स का निकालो आप, और 12 मंथ्स आने वाले 12 मंथ्स में चांसेस है डूबने का पैसा 0.5% है ना, क्योंकि significant increase in credit risk नहीं है। तो आपका लाइफ टाइम तो 2,50,000 है और 12 मंथ ईसीएल बोला कि सिर्फ 0.5% चांस है डूबने का। तो 0.5% किसका, यानी टोटल पैसा मेरे 2,50,000 डूब सकते हैं, जिसका 0.5% ही मैं प्रोविजन बनाऊंगा, यानी 1250 का मैं प्रोविजन बनाऊंगा। यानी आपको हमेशा पहले लॉस गिवन डिफॉल्ट निकालना है, एलजीडी, ये लॉस गिवन डिफॉल्ट, और ये हमेशा क्या होगा, 2,50,000 100% प्रोबेबिलिटी मानिए इसे, ठीक है। लाइफ टाइम में तो 100% प्रोबेबिलिटी लाइफ टाइम में डूबेगा, है ना। लेकिन अगर हम बात करें ओवर द नेक्स्ट 12 मंथ्स, हमें लगता है 0.5% ही प्रोबेबिलिटी है, तो जितना आपको लगता है पैसा डूब सकता है उसका 0.5% प्रोविजन बनाओगे। यानी हमें लग रहा 2,50,000 पैसा डूब सकता है लाइफ टाइम, लेकिन 12 मंथ्स का 12 मंथ्स प्रोबेबिलिटी है 0.5%, तो आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट यानी लॉस अलाउंस हम बनाएंगे 2,50,000 का 0.5%, 1250। ये बन गया हमारा सिंपल illustration 42 हो गया। नेक्स्ट illustration 43।
illustration 43 भी बहुत सिंपल है। बैंक ए ने 2000 बुलेट लोन ओरिजिनेट किया है। चलिए 2000 लोन ओरिजिनेट किया है, है ना। और इसका करेंसी अब कैरिंग अमाउंट कितना है इस पूरे लोन का, 5 लाख रुपीस का कैरिंग अमाउंट है पूरे लोन का। और इसने दो ग्रुप में इसे अलग अलग बांट दिया लोन को। ग्रुप एक्स के अंदर 1000 लोन है और ग्रुप वाई के अंदर भी 1000 लोन है, तो दोनों दोनों मिला के 2000 लोन हो गया। और जो ग्रुप एक्स के अंदर 1000 लोन है उसके अंदर पर क्लाइंट करेंसी यूनिट 200 का है, ठीक है। तो पर क्लाइंट करेंसी यूनिट 200 का, तो 1000 इंटू 200 कितना होगा, 2 लाख होगा। और इधर पर क्लाइंट करेंसी यूनिट 300 का 1000 लोन में, तो कितना होगा, 3 लाख रुपीज होगा। तो दोनों मिला के हो गया ना 5 लाख। तो ये देखिए 1000 लोन है, इधर भी 1000 लोन है, ठीक है, दोनों जगह पे 1000 लोन है। 200 करेंसी यूनिट है पर लोन, पर लोन हम कह सकते हैं, पर क्लाइंट कह सकते हैं। 300 करेंसी यूनिट पर लोन कह सकते हैं। तो 1000 लोन और 200 करेंसी यूनिट यानी इधर कितना हुआ, 2 लाख हुआ, और इधर कितना हुआ, 3 लाख हुआ। ये मैं पता चला। और अब हमें बता दिया ये तो ग्रुप एक्स है, ये वाला एक्स है और ये वाला वाई है, ठीक है। तो यहाँ पर बता दें ग्रुप एक्स में आपका चार हिस्टोरिकल यानी हिस्टोरिक पर है ना एवरेज डिफॉल्ट बता दिया 4 और 2, और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लॉस भी बता दिया। तो यहाँ पर आउट ऑफ 2 लाख का लोन, आउट ऑफ 2 लाख का लोन 600 आपका प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लॉस लग रहा है ऑब्जर्व, और यहाँ पर 450 का प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लॉस लग रहा है। तो लॉस रेट पूछा, सिंपल सी बात है, हम निकालेंगे यहाँ पर लॉस रेट। देखिए 2 लाख का लोन में 600 का नुकसान हो सकता है, ये हमारा एस्टिमेशन है। तो परसेंटेज कितना होगा, 600 बाई 2 लाख इंटू 100 कितना होगा निकाल लीजिए। और इधर 450 बाई 3 लाख इधर इंटू 100, यानी कहने का मतलब सिंपल है आपका एक्स और वाई इन दोनों का लॉस रेट अगर हम निकालेंगे तो हम एक्स का कहेंगे कि देखिए एक्स का 600 का नुकसान होने का प्रोबेबिलिटी है, लॉस अलाउंस जब बोल सकते हो, आउट ऑफ कितना, एक्स का टोटल लोन कितना है, 2 लाख का है, और वाई का कितना है, 3 लाख का है, इंटू 100% करने के लिए इंटू 100 करना पड़ेगा। तो आपका आ जाएगा, यहाँ पर आप कर लीजिए, ये 0.3% आएगा, ये 0.15% आएगा, बस खत्म। और यही चीज़ यहाँ पर निकाला गया, आप देख लीजिएगा। तो देखिए 2 लाख 3 लाख और आपका इतना, ये, ये तो हमें मतलब नहीं एस्टिमेटेड कितना होगा, ये इन्होंने दिया, इसी से हमें मतलब है और इससे हम लोग निकाल लेंगे, परसेंटेज लॉस रेट निकाल लिया। तो मैंने एग्जाम ओरिएंटेड फटाफट करा दिया। नेक्स्ट illustration 44 करेंगे, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है ज़्यादा।
यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये भी बस सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर लॉस गिवन डिफॉल्ट, मैंने जो कहा था ना एलजीडी, लॉस गिवन डिफॉल्ट या फिर life time expected credit loss, हमें वही निकालना है, लाइफ टाइम ईसीएल ही निकालना है यहाँ पर। कंपनी एम एक मैन्युफैक्चरर है जिसका पोर्टफोलियो ऑफ ट्रेड रिसीवेबल्स है of currency unit 30 million in 2001 and operates only in one geographical region. The customer base consist of a large number of small clients. और ऐसे भी ट्रेड रिसीवेबल शॉर्ट टर्म का होता है तो इसमें लाइफ टाइम ईसीएल ही निकलता है। And the trade receivables are categorized by common risk characteristics वगैरह वगैरह दिया हुआ यहाँ पर, और यहाँ पर इन्होंने इन्फॉर्मेशन दे दिया। तो ट्रेड रिसीवेबल्स में अलग अलग जितना ड्यू है, जैसे करंट ड्यू जो है इतने का 15 लाख का ड्यू है, 1 टू 30 डेज पास ड्यू इतना अमाउंट का है, 31 टू 60 डेज पास ड्यू इतना अमाउंट का है, यानी इतना पुराना हो चुका ड्यू हुआ हुआ उसके बावजूद भी पैसे नहीं है। 61 टू 90 डेज पास ड्यू इतने का है और मोर देन 90 डेज पास ड्यू का सहारा दिया हुआ यहाँ पर। और इन्होंने बता दिया डिफॉल्ट रेट यानी लॉस गिवन डिफॉल्ट का परसेंटेज बता दिया। देखिए जैसे हमने एक क्वेश्चन देखा था ना, यहाँ पर भी बताया था एलजीडी का परसेंटेज, वैसे यहाँ पर भी एलजीडी का परसेंटेज हमें बता दिया। तो हम क्या करेंगे, सिंपल फिफ्टीन वन फिफ्टी लाख है ना, 150 लाख आपका है करंट वाला, इसमें आपका 0.3% लगेगा। और फिर आपका 75 लाख है ये वाला देख सकते हो, इस पे आपका कितना लगेगा, 1.6% लगेगा। फिर आपका 40 लाख में ये रहा 31 टू 60 डेज वाले है, 3.6% लगेगा, है ना। फिर 61 टू 90 डेज वाले में 6.6% है, यानी 25 लाख का 6.6% हुआ। और जो मोर देन जितना ज्यादा ड्यू होगा उतना ज्यादा डिफॉल्ट होने का रेट ज्यादा होगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट आपका कितना है, 10 लाख है, 10.6%। मैं एग्री करता हूँ, मैंने कुछ लॉजिक वगैरह नहीं दिया, मैं बस पूरा एग्जाम ओरिएंटेड आपको करा रहा हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर 15 लाख का इन सब का आंसर निकालिए, या फिर हम नीचे से देख लेते हैं, 45,000 ही होगा इसका। कैलकुलेटर मारने की जगह नीचे से देख लेता हूँ, आप कैलकुलेटर मारना, 1,44,000, आप कैलकुलेटर मार के निकाल लो, 1,65,000, 1,06,000, और टोटल आप कर दीजिएगा यहाँ पर टोटल तो 165, 265 और 269, 309, 474, 574, 5,80,000 हो रहा है मेरे ख्याल से, ये रहा 5,80,000। तो हमने निकाल दिया, देखिए आंसर हमने निकाल दिया पूरा। और आईसीआई का आंसर भी आप देखना चाहो तो ये आईसीआई ने इस तरीके से प्रेजेंट किया, आप चाहो तो ऐसा प्रेजेंट कर सकते हो। चलिए तो ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है।
सो, हमने इम्पेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स के भी तीनों क्वेश्चन जो थे वो हमने कर लिए। और एक इम्पेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट का एक क्वेश्चन है जो कि एमटीपी RTP का, वो क्वेश्चन का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, टाइम मिले तो वो भी कर देना, सिंपल सा क्वेश्चन है, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा उसका। यानी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे लगता है जो मैं इस वीडियो में नहीं करा रहा हूँ उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और वो लिंक से वीडियो देख लीजिएगा। सो अभी हम यूनिट थ्री से नेक्स्ट illustration 13 हम करेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। जनवरी 2001 को, फर्स्ट जनवरी 2001 को एंटिटी एक्स ने पुट ऑप्शन राइट किया है, मतलब अधिकार दिया, पुट ऑप्शन होल्डर नहीं है, पुट ऑप्शन राइट है, मतलब प्रीमियम खाएगा और अधिकार देगा। For 1 lakh of its own equity share for which it receives a premium rupees 5 lakh. मतलब इसने किसी और जो शेयर होल्ड कर रहा था एंटिटी एक्स का, उसको अधिकार दिया कि वो चाहे तो अपने 1 लाख शेयर्स को बेच सकता है एंटिटी एक्स को, और उसका अधिकार देने का ये प्रीमियम खा रहा है, यानी अपने ही इक्विटी शेयर्स को खरीदने का वादा कर रहा है, है ना, अधिकार दे रहा है किसी और को और बदले में प्रीमियम खा रहा है। तो ये जो प्रीमियम का पैसा आ रहा है ये क्या चीज का आ रहा है, ये तो आपका इक्विटी का ही आ रहा है, क्योंकि इक्विटी शेयर्स खरीदने के लिए तो प्रीमियम मिल रहा है इसको, तो ये इक्विटी से रिलेटेड है। तो यहाँ पर बैंक में 5 लाख रुपए जो है वो इक्विटी का पैसा है, तो ये इक्विटी में ट्रांसफर करोगे, क्योंकि हम ये 5 लाख रुपए हमें इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि हम अपने इक्विटी शेयर्स को खरीदने का वादा दे रहे हैं, है ना, वादा दिया किसी और को, और वो अगर बेचेगा तो मजबूर है, हमें खरीदना पड़ेगा। अब आगे देखिए, Entity X may be obliged to deliver, to take delivery, to take delivery of 1 lakh of its own shares in 1 year time. कितने दिन के बाद? एक साल के बाद उसे अपने शेयर खुद ही लेने पड़ेंगे और पैसा देना पड़ेगा 22 लाख। तो ये पैसा आज नहीं देना, फर्स्ट ईयर में देना है। तो प्रेजेंट वैल्यू में तो आज इतना पैसा देना ही नहीं, ये तो फर्स्ट ईयर में इतना पैसा देना है। तो हम डिस्काउंट रेट क्वेश्चन ने दिया हुआ नहीं है, पर आप 10% एज्यूम कर लेना जब कभी भी क्वेश्चन डिस्काउंट रेट ना दे। तो मेरा कहना ये कि फ्यूचर में अब क्या, जबकि मैंने वादा नहीं किया था तो वो जो भी शेयर था वो इक्विटी था, अब तो मैंने वादा कर दिया शेयर खरीदने का, और अगर वो एक साल के बाद आएगा और मुझे मेरे शेयर मुंह पे मारेगा तो मुझे उसे 22 लाख रुपीस देना पड़ेगा। तो मतलब क्या मेरा फ्यूचर में ऑब्लिगेशन है टू पे 22 लाख रुपीस? जी हाँ। तो ये मेरा ऑब्लिगेशन आ गया, यानी लाइबिलिटी आ गया, और इस लाइबिलिटी का प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, 10% डिस्काउंट कर लीजिए आप, एज्यूम कर लीजिए 10% डिस्काउंट रेट चल रहा है, तो प्रेजेंट वैल्यू में मेरा ऑब्लिगेशन 20 लाख रुपीस का है। तो मैं क्या करूंगा पता है, मैं आज के डेट में फाइनेंशियल लाइबिलिटी दिखाऊंगा 20 लाख रुपीस का, और ये कहाँ से डेबिट करूंगा, इक्विटी से डेबिट करके, इक्विटी से निकालूंगा, यानी इक्विटी से 20 लाख रुपीस निकाल के मैं फाइनेंशियल लाइबिलिटी में दिखाऊंगा। मतलब मेरी बात समझिए, अगर हम अपना शेयर्स खरीदेंगे, ठीक है, तो हमारा शेयर्स खरीदेंगे, हमारे पास से पैसा जाएगा, तो पैसा बैंक अकाउंट से पैसा निकल के जाएगा 20 लाख, तो इक्विटी खरीदेंगे तो इक्विटी को तो कम करेंगे जो आउटस्टैंडिंग है, पर यहाँ पर पैसा आज नहीं गया, पैसा फ्यूचर में जाएगा, पर जाएगा किस बात का, इक्विटी को खरीदने का। तो इक्विटी खरीदना मतलब पुराना आउटस्टैंडिंग इक्विटी आपका अब हट जाएगा। जब इक्विटी बेचते हैं यानी इशू करते हैं तो इक्विटी को हम क्रेडिट करते हैं ना, अभी वापस से रीपर्चेज करेंगे तो डेबिट करेंगे। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इक्विटी परचेज करने का वादा दे रहे हैं, तो इक्विटी डेबिट होके उसकी जगह पे फाइनेंशियल लायबिलिटी हो जाएगा। मतलब पहले कोई ऑब्लिगेशन नहीं था तो वो इक्विटी में पैसा था, अब ऑब्लिगेशन हो गया तो इक्विटी से ट्रांसफर होके फाइनेंशियल लायबिलिटी में आ जाएगा। और अब आगे क्या करेंगे, आगे भी एंट्री होगा, ये फाइनेंशियल लायबिलिटी में इंटरेस्ट चढ़ेगा आगे, कितना, टेन परसेंट, टू लाख रुपीज, ये बन जाएगा ट्वेंटी टू लाख, ठीक है, ये बन जाएगा ट्वेंटी टू लाख रुपीज। और ये इंटरेस्ट कहाँ जाएगा, ये पीएल में जाएगा। अब फ्यूचर में मान लो वो आता है अगर खरीदने को, तो हम उसको ट्वेंटी टू लाख रुपए पैसा दे देंगे जो हमारा लाइबिलिटी, बात खत्म, इक्विटी तो ऑलरेडी लेस किया हुआ ही हमारा। अगर लैप्स हो जाता है तो हम ये फाइनेंशियल लायबिलिटी को क्या करेंगे, ट्रांसफर कर देंगे टू इक्विटी। तो अभी मैं नेक्स्ट क्वेश्चन समझाऊंगा आपको, वो नेक्स्ट क्वेश्चन आप करिएगा, इसके बाद ही हम illustration 14 करेंगे एंड illustration 14 में और क्लैरिटी मिलेगी, ऐसा ही क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आप इनका आंसर पढ़ सकते हो, ये वाला आंसर आप पूरा पढ़ लीजिएगा, आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, मैंने समझा तो दिया है, आप आंसर पढ़ लीजिएगा। मेन मेन चीज बता देता हूँ, इनिशियल प्रीमियम रिसीव जो है ये इक्विटी में क्रेडिट होगा और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ 22 लाख यानी 20 लाख इक्विटी से डेबिट होके फाइनेंशियल लायबिलिटी में चला जाएगा। और आगे जाके उस पर कॉस्ट जो 2 लाख है, अच्छा 20 लाख नहीं है, 20 मिलियन है, सॉरी एक जीरो और लग जाएगा इसमें, ठीक है, पूरा आंसर सही है, बस जीरो एक कम लगा दिया था मैंने गलती से, एक एक जीरो और सब जगह लगा देना, बस बात खत्म, ठीक है। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है सारा चीज, आई होप आपको illustration 13 भी समझ में आ गया। अब illustration 14 करेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट हम यूनिट 3 से illustration 14 करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट भी एग्जाम के लिए। पेरेंट पी 70% कंट्रोलिंग इंटरेस्ट रखता है सब्सिडरी एस में और रिमेनिंग 30% जेड के पास है। तो पेरेंट पी एस को कंट्रोल करता है और ये जो 30% जेड होल्ड करता है ये पेरेंट पी यानी कंसोलिडेटेड बनाते समय तो ये 30% एनसीआई होगा ना, क्योंकि पूरा 100% हम एसेट दिखाएंगे, 70% हमारा, 30% एनसीआई का है। ये हमें समझ में आया। On 1 January, P writes an option to Z which grants Z the right to sell its share to parent P for rupees 1000. यानी P ने क्या किया, Z को एक अधिकार दे दिया कि वो चाहे तो अपने शेयर्स को बेच सकता है पेरेंट P को 1000 रुपीस में, यानी उसके पास जो 30% शेयर्स है ना वो 1000 रुपीस में वो बेच सकते हैं। आगे देखते हैं, parent P receives a payment of rupees 100 for the option. तो ऑब्वियस सी बात है, पेरेंट पी ने अधिकार लिया नहीं है, अधिकार दिया है, राइट किया है, राइटर है, ऑप्शन होल्डर नहीं है, ऑप्शन राइटर है। इसने अधिकार देने के बदले 100 रुपया लिए, तो बैंक में 100 रुपये इसके अकाउंट में आएगा। और जबकि ये इक्विटी से रिलेटेड, इक्विटी से रिलेटेड इसको पैसे मिले, क्योंकि इक्विटी शेयर्स खरीदने का राइट इसने दिया, तो ये पैसा कहाँ जाएगा, ऑब्वियसली इक्विटी में जाएगा। सिंपल सी बात है, बात खत्म यहाँ पर। अब आगे क्या हुआ, आगे क्या लिखा हुआ है, applicable discount rate for the put liability is determined to be 12%, discount rate 12% दिया हुआ है। अब मेरी बात समझिए, फर्स्ट जनवरी 2001 को अधिकार दिया है कि वो राइट, मतलब जो जेड है वो बेच सकता है अपने शेयर को कब, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2002 को, यानी दो साल के बाद वो चाहे तो बेच सकता है कितने रुपए में, थाउजेंड रुपए में। और अगर वो बेचेगा तो हमें खरीदना पड़ेगा, हमारा ऑब्लिगेशन है। मतलब पहले इक्विटी शेयर जेड होल्ड कर रहा था वो हमारा ऑब्लिगेशन ही था, ठीक है, Z thirty percent equity share hold करता वो हमारे लिए एनसीआई था, और एनसीआई कहाँ पर रहता है, इक्विटी के अंदर रहता है, और इक्विटी ऑब्लिगेशन नहीं होता हमारा, है ना, क्योंकि हमें कोई ऑब्लिगेशन नहीं था कि हम उससे शेयर्स उसे पैसे देने पड़ेंगे हमें, क्योंकि वो इक्विटी शेयर होल्ड करता है। लेकिन जबकि हमने उसे अधिकार दे दिया है कि वो चाहे तो थाउजेंड रुपीज में हमें शेयर बेच सकता है, तो अब तो हमें अपने ही शेयर्स को खरीदने का हमने वादा कर दिया। तो अपने शेयर्स को अगर हमने खरीदने का वादा कर दिया है, वो भी फॉर द फिक्स अमाउंट और फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स खरीदने का वादा कर दिया, तो ये इक्विटी होगा, मतलब ये इक्विटी से एडजस्ट होगा। यानी कहने का मतलब ये, पहले हमारा कोई ऑब्लिगेशन नहीं था, अब हमारा ऑब्लिगेशन हो गया to purchase our own share. तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इक्विटी को कम करके उसकी जगह पे लाइबिलिटी दिखाना पड़ेगा। अगर पैसा आज ही देते तो इक्विटी को कम करते, कैश कम कर देते, पर पैसा तो बाद में देंगे। तो हम क्या करेंगे, इक्विटी की जगह लाइबिलिटी दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि अब अगर वो फ्यूचर में हमसे पैसे मांगेगा तो हमें उसे पैसे देने पड़ेंगे। कितने देने पड़ेंगे, हजार रुपए। कब देने पड़ेंगे, दो साल के बाद। तो आज तो हजार रुपए नहीं देने, दो साल के बाद ही हजार रुपए देने, तो इसका प्रेजेंट वैल्यू डिस्काउंटिंग करेंगे किस रेट से, ट्वेल्व परसेंट से। तो हजार रुपया को आप ट्वेल्व परसेंट से दो साल बैक पुल करिए, कैसे करोगे, thousand divided one point one two to the power two, seven ninety seven आएगा। यानी पहले हमारा जो भी पैसा था वो एनसीआई का इक्विटी में था, अब उसे हमें लाइबिलिटी दिखाना पड़ेगा। यानी हम फाइनेंशियल लाइबिलिटी दिखाएंगे 797 का, क्योंकि हमें फ्यूचर में हजार रुपया चुकाने का ऑब्लिगेशन आ गया। और इसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट हम कहाँ दिखाएंगे, इक्विटी एनसीआई को कम कर देंगे, क्योंकि एनसीआई तो इक्विटी में था, तो इक्विटी में एनसीआई से 797 कम करके हम लाइबिलिटी दिखा देंगे। मतलब जो जेड पहले शेयर होल्ड करता था वो इक्विटी में एनसीआई में पड़ा हुआ था, अब वो हमारा ऑब्लिगेशन बन चुका है। तो कहने का मतलब अब एनसीआई से लाइबिलिटी में ट्रांसफर हो जाएगा। अब फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर इसी लाइबिलिटी पर ट्वेल्व परसेंट करके इंटरेस्ट चढ़ाएंगे, क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू में पुल किया है, और ये इंटरेस्ट एक्सपेंस कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा, अल्टीमेटली थाउजेंड रुपीज हो जाएगा। अब देखिए, अब दो साल के बाद या तो वो एनसीआई जो जेड है वो ऑप्शन को एक्सरसाइज करेगा या लैप्स होगा। अगर ऑप्शन लैप्स हो जाता है तो हम फिर से फाइनेंशियल लाइबिलिटी से इक्विटी में ट्रांसफर कर देंगे, क्योंकि अब तो हमारा कोई ऑब्लिगेशन रहा नहीं। लेकिन अगर वो ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेते हैं तो फाइनेंशियल लाइबिलिटी टू कैश देके नक्की कर देंगे, बात खत्म यहाँ पर। तो यही चीज मुझे आपको डिटेल में समझाना था। इसका एंट्रीज भी मैंने पास किया। देखिए जो पैसा आया प्रीमियम हमने खाया, बैंक में आया, इक्विटी से एडजस्ट किया। अब हम इक्विटी से पैसे निकाल के लाइबिलिटी में ट्रांसफर करें क्योंकि ऑब्लिगेशन आ गया। इंटरेस्ट एक्सपेंस दिखा के लाइबिलिटी को हमने बना दिया थाउजेंड रुपीज। अब अगर बाद में वो पैसे लेगा तो लाइबिलिटी टू बैंक हो जाएगा, अगर लैप्स हो गया तो लाइबिलिटी से फिर से इक्विटी में ट्रांसफर हो जाएगा। तो मैंने तो इतना कुछ डिटेल में समझाया, पर आईसीए ने ऐसा कुछ लिखा ही नहीं। आईसीए का सोल्यूशन एकदम सिंपल है। उन्होंने कहा थाउजेंड रुपीज दो साल के बाद देना है, तो सेवन नाइन्टी सेवन रुपीज का प्रेजेंट वैल्यू होता है, उतना का आप लाइबिलिटी रिकॉग्नाइज कर दीजिए, और टू हंड्रेड थ्री रुपीज तो वो आपका इंटरेस्ट के हिसाब से जाएगा, और एंड में आपका इक्विटी इतना कम हो जाएगा, और एंड में आपका अगर वो एक्सरसाइज नहीं करता है तो इक्विटी में फिर से ट्रांसफर हो जाएगा। तो आईसीए ने तो सिंपल रखा है, आईसीए का सॉल्यूशन तो अच्छा भी नहीं लगा मुझे, लेकिन हमारा जो सॉल्यूशन है वो मैंने पूरा डिटेल में किया, और जो मैंने डिटेल रिवीजन वीडियो बनाया उसमें तो और अच्छे से समझाया। तो आपको मेनली क्या करना है, ये एक एंट्री पास करना बैंक अकाउंट टू इक्विटी, और दूसरा आप equity to financial liability seven ninety seven का एंट्री पास करोगे। ये दो एंट्री एग्जाम में पास करके आएगा। हाँ, और आप चाहो तो ये थ्योरी लिखना चाहो आप लिख दीजिएगा, दो लाइन का थ्योरी आप लिख सकते हो, लेकिन ये दो एंट्री आप जरूर से पास करके आएगा। चलिए ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। एंड अगर आपको स्टिल समझ में नहीं आया ये क्वेश्चन तो डिटेल्ड रिवीजन जो हमारा वीडियो है, ठीक है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का, उसके अंदर टाइम स्टैम्प ऑलरेडी है, वहां से आप देख लीजिएगा, डिटेल में समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट यूनिट थ्री से illustration 26 डिस्कस करेंगे। फॉरेन करेंसी कन्वर्टिबल बॉन्ड से रिलेटेड क्वेश्चन है। एंटिटी ए ने बॉन्ड इशू किया with a face value of US dollar hundred and carrying a fixed coupon rate of six percent. Each bond is convertible into fixed number of shares, यानी थाउजेंड नंबर ऑफ शेयर्स। तो हमें ये तो पता चल गया कि फिक्स्ड नंबर ऑफ शेयर्स है। हमें पूछा nature of financial instrument, fixed number of shares पता है, लेकिन आपका जो कंसीडरेशन है वो फिक्स नहीं है। कंसीडरेशन देखा जाए तो ऐसे तो फिक्स्ड ही है, कंसीडरेशन भी देखा जाए तो फिक्स्ड है डॉलर हंड्रेड, पर जबकि हम रुपी फंक्शनल करेंसी हमारा एज्यूम कर रहे हैं तो डॉलर रुपी पर डॉलर तो बदल सकता है ना। तो आईएफआरएस तो कहता है कि नहीं, आईएफआरएस ये कहता है कि जबकि आपका other than home functional currency, other than functional currency है तो कंसीडरेशन में वेरिएबिलिटी आएगी, तो इसे लाइबिलिटी माना जाता है क्योंकि वेरिएबिलिटी है। बट ind as, ind as ये कहता है कि अगर आपका consideration fixed in any currency तो हम उसे इक्विटी ही मानेंगे। तो आप देखिए कंसीडरेशन जो है यहाँ पर फिक्स्ड अगर किसी भी करेंसी में हो और नंबर ऑफ शेयर्स तो फिक्स्ड है ही, तो इसे हम क्या मानेंगे, इक्विटी मानेंगे। तो अब एग्जाम के लिए ध्यान में रखना कि अगर फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स और करेंसी किसी भी करेंसी में फिक्स कंसीडरेशन अगर है तो उसे हम इक्विटी ही मानेंगे। वो मैटर नहीं करता आपका दूसरा करेंसी है तो भी इक्विटी, यानी फिक्स्ड फॉर फिक्स्ड हो गया, ये इक्विटी हो जाएगा। नेक्स्ट illustration 30, 31, 32 और 34, ये चार इलस्ट्रेशन हम डिस्कस करेंगे। ये चार इसमें इंपॉर्टेंट लगता है मुझे, ये चारों हम डिस्कस कर लेंगे।
देखिए illustration 30 में पी कंपनी लिमिटेड ने लोन लिया है क्यू कंपनी लिमिटेड से 12 लाख रुपीस का, यानी लोन लिया है तो फाइनेंशियल लायबिलिटी होगा, लोन लिया है ना। The loan is perpetual, perpetual loan है, जिंदगी भर चलेगा, और इंटरेस्ट दिया जाएगा 8%, यानी देखा जाए तो जीरो ईयर है, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर ऐसे कर करके हर साल इंटरेस्ट दिया जाएगा 12 लाख का 8%। 12 लाख का 8% कितना होता है, 96,000, यानी जिंदगी भर इंटरेस्ट ही दिया जाएगा, हमेशा जिंदगी भर इंटरेस्ट दिया जाएगा। वही मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट है 12%। तो हम क्या करेंगे, सारे 96,000 को 12% से खींचेंगे, तो सारे 96,000 को इकट्ठा खींचना है तो 12% से कैपिटलाइज कर दो, ये तो एसएफएम में भी पड़ा हुआ है। डिवाइडेड बाय 12% किया तो 8 लाख आ रहा है। तो जीरो ईयर में fair value of financial liability आएगा कितना, fair value of financial liability आएगा 8 लाख, पर जबकि पैसे तो हमने 12 लाख लिए, तो बाकी क्या होगा, इक्विटी। तो कहने का मतलब इसका एंट्री क्या होगा, पैसे आए हमारे पास 12 लाख रुपीस, पर जो फ्यूचर में ऑब्लिगेशन है पैसे चुकाने का उसका प्रेजेंट वैल्यू 8 लाख है, है ना, बाकी क्या हो जाएगा, इक्विटी हो जाएगा 4 लाख रुपीस। ये आपको समझना है। तो यहाँ पर कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, इक्विटी कंपोनेंट 4 लाख का है और लायबिलिटी कंपोनेंट आपका 8 लाख रुपीस का है। चलिए खत्म ये क्वेश्चन। Illustration 31, illustration 31 भी एकदम सिंपल है। कंसेप्ट वीडियो जो 1 आवर 45 मिनट्स का था वहां पर भी मैंने डिस्कस किया था, और मैं फिर से एक चीज बता देता हूँ, जब हम पैसे लेते हैं डिबेंचर, प्रेफरेंस शेयर, बॉन्ड वगैरह इशू करके, तो वो आपका फाइनेंशियल लायबिलिटी और इक्विटी दोनों क्लासीफाई हो सकता है। यानी जितना लायबिलिटी फाइनेंशियल लायबिलिटी होगा, जितना ऑब्लिगेशन है रिमेनिंग इक्विटी होता है। लेकिन जब हम पैसे देते हैं तो वहां पर फाइनेंशियल एसेट होता है, और मान लीजिए हमने ज्यादा पैसे दिए और फाइनेंशियल एसेट कम दिखा रहे, तो बाकी रिमेनिंग प्रीपेड लीज हो सकता है, है ना, प्रॉफिट एंड लॉस में जा सकता है, प्रीपेड एम्प्लॉय कॉस्ट हो सकता है, तो वो ध्यान में रखेगा। यानी फाइनेंशियल लायबिलिटी इक्विटी क्लासीफाई तभी होता है जब हम पैसे लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए प्रेफरेंस शेयर इशू किया है, 10 लाख रुपीज कंसिडरेशन लिया गया, पैसे लिए, तो मैं देखना है जो लिया वो इक्विटी है लायबिलिटी है। होल्डर के पास ऑप्शन है, हमारे पास नहीं। होल्डर के पास ऑप्शन है कि वो fix number of equity shares में कन्वर्ट करा सकता है। अगर वो कन्वर्ट नहीं कराता तो इसे रिडीम किया जाएगा, तो ये ऑप्शन हमारे पास नहीं है। हाँ ये श्योर है कि इक्विटी शेयर्स फिक्स नंबर पे होगा, पर अगर ये हमारे पास हक होता तो हम उसे इक्विटी मान लेते, ये हक तो होल्डर के पास है, वो नहीं कराएगा तब हम कहाँ जाएंगे, हमें तो पैसे देने पड़ेंगे। और प्रेफरेंस शेयर्स में फिक्स कूपन हम उन्हें 6% देंगे एवरी ईयर, मार्केट रेट जबकि 9% का है। तो यहाँ पर आप देखिए 3 साल का पीरियड है, तो मैं फिर से लिखता हूँ zero year, first year, second year, third year. तो मुझे हर साल इंटरेस्ट देना पड़ेगा 10 लाख का 6%, 60,000, 60,000 मुझे हर साल इंटरेस्ट देना पड़ेगा, है ना। और लास्ट में मुझे अगर मान लो वो कन्वर्ट नहीं कराता तो लास्ट में मुझे 10 लाख रुपीस भी देना पड़ेगा। अब मार्केट रेट 9% है तो इन सबको मैं 9% से पुल करूंगा, तो सबको 9% से पुल करूंगा तो 924061 आएगा। ये मेरा क्या है, फाइनेंशियल लायबिलिटी। यानी मैंने पैसे कितने लिए, मैंने बैंक में पैसे लिए 10 लाख रुपीस, टू आपका प्रेफरेंस है, ठीक है।
यहाँ लिख दो, to preference share financial liability होगा 924061 और बाकी प्रेफरेंस शेयर इक्विटी क्लासीफाई होगा। जो रिमेनिंग है आपका ten lakh, ten lakh minus nine two four zero six one, seven five nine three nine, ये आपका इक्विटी हो जाएगा। तो ये इस पे तो इंटरेस्ट चढ़ेगा फ्यूचर में 9% के हिसाब से, और हर साल इंस्टॉलमेंट माइनस होगा और इक्विटी वैसा का वैसा ही पड़ा रह जाएगा। चलिए खत्म ये क्वेश्चन भी। नेक्स्ट illustration 32, ये भी सिंपल है, इसमें मैं कराऊंगा नहीं, इसमें बस इतना ही कहा गया है 10 लाख रुपीस हमने पैसे लिए हैं, 3 साल के बाद हम इसे कन्वर्ट भी करा सकते हैं फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स पे, या फिर रिडीम करना होगा, ये होल्डर के पास ही ऑप्शन है, तो प्रिंसिपल हमें कंसिडर करना पड़ेगा। प्रेफरेंस शेयर्स कूपन कैरी करता है आरबीआई का बेस रेट प्लस 1% और आरबीआई का बेस रेट 9 दिया हुआ है, तो 9 प्लस 1 यानी 10% कूपन है इसमें, है ना। और मार्केट का रेट अगर आप पूछोगे, प्रिवेलिंग मार्केट रेट है आरबीआई प्लस 4, यानी 9 प्लस 4 13%। तो सिंपल सी बात है, हर साल हमें 10% देना पड़ेगा, यानी 1 लाख रुपीस हर साल इंटरेस्ट हमें देना है और लास्ट में 10 लाख रुपीस भी हमें चुकाना है, और इन सबको हम 13% से पुल करेंगे और जो भी आएगा वो फाइनेंशियल लाइबिलिटी होगा, बाकी का बच्चा कुछ इक्विटी हो जाएगा। तो आप इसका पुल करके देख सकते हो चाहो तो, नहीं तो करना है क्या, ठीक है आप कर ही देता हूँ। 1 lakh divided 1.13 equal M plus equal M plus equal M plus, 10 lakh divided 1.13 equal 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 M plus M R C, 8948753 आया। कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? हम्म, कुछ गड़बड़ हुआ है। 1 lakh divided 1.13 equal M plus equal M plus equal M plus M R C, ये 236115 आ रहा है। और फिर 10 lakh divided 1.13 equal equal equal, इसमें तो इक्वल एम प्लस करना नहीं है, 693050 प्लस 236115 929165, तो 929165 आपका क्या हो गया फाइनेंशियल लाइबिलिटी, और बाकी का बच्चा कुछ है 70835, ये आपका इक्विटी हो जाएगा। यानी बैंक अकाउंट डेबिट 10 लाख रुपए आए, टू फाइनेंशियल लाइबिलिटी इतना, टू इक्विटी इतना। चलिए खत्म क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन था। illustration 34 ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन हम करेंगे और फिर इस यूनिट का ये लास्ट क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है, फिर हम नेक्स्ट यूनिट पे जाएंगे। ध्यान दीजिएगा illustration 34 में ये कंटिन्यू, ये आपका जो अपने ऊपर हमारा जो illustration 31 है उसी का ये कंटिन्यूएशन है। illustration 31 जो हमने किया था आपको याद होगा, जहां पर दिया हुआ था ना कि 6% कूपन एवरी ईयर दिया जाएगा, 10 लाख रुपया उधार लिया है, 6% कूपन एवरी ईयर दिया जाएगा, मार्केट रेट 9% है और 3 इयर्स में रिडीम होगा। और हमने उस हिसाब से अगर हम करें तो हम बोलेंगे कि अच्छा 10 लाख रुपए से उधार लिए, 6% इंटरेस्ट देंगे फेस वैल्यू में, तो एवरी ईयर 60,000 हम इंटरेस्ट देंगे।
और लास्ट में टेन लाख चुका देंगे अगर वो एक्सरसाइज नहीं करता है कन्वर्सन ऑप्शन। तो ये कैश फ्लोस है जिसको मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट से पुल करेंगे तो आपका प्रेजेंट वैल्यू इतना आएगा। तो ये आपका क्या होगा, फाइनेंशियल लायबिलिटी होगा, और रिमेनिंग जो है वो इक्विटी होगा, यानी सेवन फाइव नाइन थ्री नाइन जो रिमेनिंग वो क्या होगा, इक्विटी हो जाएगा वो। अब देखिए, अब ये जो लायबिलिटी है, ये लायबिलिटी में हर साल इंटरेस्ट चढ़ाओगे नाइन परसेंट करके, तो नाइन परसेंट इंटरेस्ट चढ़ाऊंगा लायबिलिटी में, पीएल में चार्ज हो जाएगा और फर्स्ट ईयर में सिक्सटी थाउजेंड का पेमेंट हो जाएगा। तो फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग लायबिलिटी ये होगा, ये फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग लायबिलिटी हो जाएगा। फिर सेकेंड ईयर में भी आपका इंटरेस्ट चढ़ेगा और आपका पेमेंट माइनस हो जाएगा, तो सेकेंड ईयर का क्लोजिंग लायबिलिटी होगा। अब थर्ड ईयर का बैलेंस पे इंटरेस्ट चढ़ाओगे नाइन परसेंट, माइनस इंटरेस्ट का भी पेमेंट कर दोगे और प्रिंसिपल भी पेमेंट कर दोगे, तो थर्ड ईयर में आपका क्या होगा, नील हो जाएगा आपका ये। तो ये तो हमें पता है अच्छी तरीके से, यहाँ पर कोई आपत्ति नहीं है। अब क्वेश्चन ने बोला क्या, क्वेश्चन ने भी देखिए ये सारा चीज दिया हुआ, हर साल का इंटरेस्ट भी दिया हुआ जो हमने निकाला, ये रहा, ये वाला, ये वाला, ये वाला इंटरेस्ट एक्सपेंसेस हर साल का, और इन्होंने हर साल का इक्विटी का बैलेंस तो वही रहेगा हर साल, देखिए सेवन फाइव नाइन थ्री नाइन, क्योंकि इक्विटी में चेंजेस नहीं होते, लेकिन लाइबिलिटी देखिए बदल रहा है। ये तीनों फिगर जो यहाँ पर लिखा हुआ इन्होंने, ये तीनों फिगर ये रहा हमारा, और स्टार्टिंग का नाइन, स्टार्टिंग का तो nine two four zero six one zero year का ही, फर्स्ट ईयर का ये रहा, सेकंड ईयर का ये रहा, जो ये तीनों फिगर दिया हुआ है, तो कोई आपत्ति नहीं है यहाँ पर। अब क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है, क्वेश्चन ने ये बोला है कि अगर डी लिमिटेड के पास अर्ली रिडम्पशन ऑप्शन है, यानी डी लिमिटेड पहले ही टाइम थर्टी जून 2004 से पहले ही रिडीम कर देगा ग्यारह लाख रुपए प्रीपे करके थर्टी जून 2003 को, और इसने ये एक्सरसाइज कर लिया ऑप्शन को, तो थर्टी जून 2003 को लेकिन इंटरेस्ट रेट बदल चुका है और उस टाइम में आपका मार्केट रेट चल रहा था फाइव परसेंट। तो बोलिए कि लाइबिलिटी और इक्विटी कंपोनेंट का क्या वैल्यू होगा। मतलब सिंपल सी बात है, ये जो इलेवन लाख रुपए हमने दिया है, हमने कन्वर्टिबल रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स वापस लेने के लिए तो रिडीम करने के लिए तो पैसे दिए, तो और इसके अंदर लाइबिलिटी कंपोनेंट इक्विटी कंपोनेंट दोनों था। तो मेरी बात समझिए, हम कब कर रहे हैं कम, हम ये काम थर्टी जून 2003 को कर रहे हैं, और तब लाइबिलिटी था nine seven two four seven six, thirty June two thousand three यानी इस दिन सेकेंड ईयर में लाइबिलिटी था इतने का और इक्विटी था उतना ही सेवन फाइव नाइन थ्री नाइन। तो दोनों मिला के अगर हम करें nine seven two four seven six plus seven five nine three nine अगर हम करें तो one zero four eight four one five होता है। पर हमने पैसे इलेवन लाख रुपीस दिए हैं, तो मैं ये पता करना पड़ेगा हमने लाइबिलिटी को चुकाने के लिए कितने पैसे दिए आउट ऑफ इलेवन लाख और इक्विटी को सेटल करने के लिए कितने पैसे दिए। हमने तो ज्यादा पैसे दिए ना, देना था इतना, हमने इतना ज्यादा क्यों दिया, क्योंकि फेयर वैल्यू भी बढ़, इंटरेस्ट रेट भी चेंज हो चुका है। तो इसलिए हमें अभी निकालना पड़ेगा कि हमने लाइबिलिटी वालों को कितना पैसा दिया है और इक्विटी वालों को कितना पैसा दिया है, क्योंकि जो लाइबिलिटी का पैसा हम देंगे उसमें जो भी डिफरेंस आएगा वो लाइबिलिटी का रीमेजरमेंट है, वो पीएल में जाएगा, और जो इक्विटी का रिलेटेड पेमेंट करोगे वो इक्विटी से डिडक्ट होगा। तो इसको करने के लिए हम कैसे करेंगे, हम ये देखेंगे यहाँ पर कि आज के डेट में जैसे सेकेंड ईयर को हम डिस्चार्ज कर रहे हैं, यहाँ पर हम डिस्चार्ज कर रहे हैं, सेकेंड ईयर को हम डिस्चार्ज कर रहे हैं, हम सेकेंड ईयर के एंड में खड़े हैं।
यहाँ पर मैं खड़ा हूँ, मैं पैसा डिस्चार्ज करना चाहता हूँ इलेवन लाख रुपीज, और मुझे पता करना है इक्विटी के लिए कितना दिया जा रहा है, लाइबिलिटी के लिए कितना दिया जा रहा है, है ना। तो अब बचा क्या, अब तो सिर्फ थर्ड ईयर ही बचा हुआ है, है ना। तो थर्ड ईयर को मुझे इंटरेस्ट चुकाना है सिक्सटी थाउजेंड, ऑब्लिगेशन मेरा क्या है, और मुझे प्रिंसिपल चुकाना है टेन लाख रुपीज, ये मुझे चुकाना है थर्ड ईयर को, ठीक है। ये मुझे समझ में आया। अब मैं एक बार ये मिटा रहा हूँ, ये ग्यारह लाख रुपया मुझे सेकेंड ईयर में बैठ के चुकाना है। चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं हूँ और मुझे यहाँ पर ग्यारह लाख रुपए चुकाने हैं। तो मेरा ऑब्लिगेशन फ्यूचर में चुकाने का तो इतना था। अगर मैं इसका फेयर वैल्यू देखूं आज के डेट पे, मार्केट रेट अगर फाइव परसेंट है तो कितना होगा, टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड एक साथ ही कर लेते हैं। टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड मुझे फ्यूचर में चुकाना है एक साल के बाद थर्ड ईयर में, divided by one point zero five, यानी one double zero nine five two three, one double zero nine five two three. यानी कहने का मतलब fair value of liability second year के एंड में इतना है। तो आप मेरी बात समझिए, लेकिन हमने लाइबिलिटी कितना दिखा के रखा बुक्स में, nine seven two four seven six, यानी कैरिंग अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी हमने दिखा के रखा है सेकेंड ईयर एंड में nine seven two four seven six, लेकिन फेयर वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी कितना है one double zero nine five two three. तो मानेंगे पैसा भी हम इतना ही दे रहे हैं, तो हम ज्यादा दे रहे हैं ना, एक्सेस लाइबिलिटी आपका रीमेजर हुआ देखा जाए तो, रीमेजर ऑफ लाइबिलिटी हुआ देखा जाए तो कितने का, minus nine seven two four seven six, यानी थ्री सेवन जीरो फोर सेवन आपका एक्स्ट्रा पैसा लग रहा है और ये पीएल में चार्ज होगा। यानी अब मुझे समझ में आया कि जो ग्यारह लाख रुपए मैं चुका रहा हूं इसमें से लाइबिलिटी का फेयर वैल्यू है one double zero nine five two three, तो one double zero nine five two three में लाइबिलिटी डिस्चार्ज करने के लिए चुका रहा हूं, इतना पैसा कैश दे रहा हूं, और रिमेनिंग कैश में इक्विटी के लिए दे रहा हूं। रिमेनिंग कैश कितना हो जाएगा आउट ऑफ ग्यारह लाख, ग्यारह लाख में से minus one double zero nine five two three, यानी nine zero four double seven equity को सेटल करने के लिए पैसा चुकाया जा रहा है। अब मेरी बात समझिए, एंट्री क्या होगी। एंट्री होगी कि अभी फिलहाल हमारा इक्विटी में क्रेडिट पड़ा हुआ है कितना था, सेवन फाइव नाइन थ्री नाइन, और लाइबिलिटी में पड़ा हुआ है क्रेडिट कितना था, ये रहा nine seven two four seven six, thirty June two thousand three को। तो मैं इसको लाइबिलिटी को सेटल करने के लिए कितना पैसा दे रहा हूँ, one double zero nine five two three दे रहा हूँ, और इक्विटी को सेटल करने के लिए nine zero four double seven दे रहा हूँ। तो मैं इसका अलग अलग एंट्री पास कर सकता हूँ। लाइबिलिटी के लिए मैं क्या एंट्री पास करूंगा, liability account debit, carrying amount तो नाइन सेवन टू फोर सेवन six का ही है, लेकिन मैं पैसा दे रहा हूँ to bank one double zero nine five two three, यानी बाकी कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा। कितना, डिफरेंस कितना आएगा, 37047, ये आपका पीएल में जाएगा। और जो इक्विटी है वो इक्विटी तो में पड़ा रहेगा। अब इक्विटी में और भी तो बैलेंस होगा पहले का जो भी है, तो इक्विटी तो ऐसे होली इक्विटी रहता है, तो हम बाकी का पैसा जो दे रहे हैं वो इक्विटी को डिस्चार्ज करने के लिए दे रहे हैं। तो बाकी का पैसा 90477 वो क्या होगा, वो इक्विटी को डेबिट करेगा। 90477 ये इक्विटी को डेबिट करेगा। अब इसका जो डिफरेंस है वो पीएल में नहीं जाता, इक्विटी का पैसा इक्विटी में क्रेडिट होता है, इक्विटी से डेबिट होता है, और भी इक्विटी का बैलेंस होगा तो वहां से सीधा ये हो जाए। तो ये दो एंट्री मेन है यहाँ पर आपका। आई होप आपको समझ में, इसको आप सिंगल एंट्री में भी कर सकते हो, जैसे आईसीए ने किया, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। आईसीए ने एंट्री पास नहीं किया इसका। आईसीए ने देखिए ये निकाला कि आपका इक्विटी के लिए इतना पैसा दे रहे हो और आप लाइबिलिटी के लिए इतना पैसा दे रहे हो। ये इन्होंने दो चीज निकाला जो कि मैंने आपको निकाल के दिखाया, एक ये और एक ये वाला। तो उम्मीद है अब आपको समझ में, और ये 37047 आपका पीएल में रिकॉग्नाइज हो जाएगा और बाकी का तो जो इक्विटी में जाएगा जाएगा। और अगर आप एक सिंगल एंट्री पास करना चाहते हो तो ऐसे दिखाएगा, बैंक में पैसे दिए हमने 11 लाख रुपए बैंक में पैसे दिए, लाइबिलिटी आपका अकाउंट डेबिट होगा जो कैरिंग अमाउंट है 972476, लेकिन बाकी पीएल में भी जाएगा क्योंकि रीमेजर हुआ लाइबिलिटी का, और इक्विटी बाकी का डेबिट कर दोगे कितना 90477। ये आपका एंट्री। ये क्वेश्चन मैंने जो मेन रिवीजन वीडियो उसमें भी कराया हुआ है, यहाँ पर मैंने फिर भी थोड़ा टाइम लेके आपको कराया। आई होप आपको ये समझ में आ चुका है अभी अच्छे से, एंड ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट, एक बार प्रैक्टिस जरूर से कर लीजिएगा। चलिए, तो यूनिट 3 भी हमने कंप्लीट किया। नेक्स्ट अब हम Unit 4 डिस्कस करेंगे। चलिए Unit 4 में हम illustration 13 पहले करेंगे और ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है और आएगा भी तो 10 मार्क्स का आ सकता है ये क्वेश्चन, 8 टू 10 मार्क्स का आ सकता है। चलिए करते हैं। एंटिटी पीक्यूआर ने बोरो किया 100 करोड़ रुपीस, बोरो किया यहाँ पर तो फाइनेंशियल लाइबिलिटी होगा, है ना। इंटरेस्ट 12% पेएबल है और प्रिंसिपल बुलेट रिपेमेंट होगा at the end of the term, यानी 6 साल के बाद, 6 इयर्स के बाद पेमेंट होगा। Loan includes an option to prepay, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। The loan at 1 April each year with a prepayment penalty of 3%, यानी पेनल्टी 3% के साथ आप जब चाहो लोन रीपे कर सकते हो। तो लोन कितना आपका 100 करोड़ है, है ना, और 3% पेनल्टी यानी 3% ऑफ 100 कितना होगा, 100 करोड़, यानी कुल मिला के 103 करोड़ आप पे करके आप एग्जिट कर सकते हो, किसी भी पार्टिकुलर ईयर में आप एग्जिट कर सकते हो, कोई ट्रांजेक्शन कॉस्ट नहीं है। अगर इसमें प्री पेमेंट ऑप्शन नहीं होता तो इंटरेस्ट रेट मार्केट का 11% होता है, 11%। तो हम पहले क्या करेंगे, हम पहले देखेंगे कैश फ्लोज क्या है। तो हमने 100 करोड़ रुपीस पैसे हमारे बैंक में आ गए समझ लीजिए, हमें हर साल इंटरेस्ट देना है 12%, मार्केट का रेट 11% है, हमें तो 12% देना है। तो 100 करोड़ का 12% 12 12 12 12 हर साल 6 साल तक देंगे और लास्ट में 100 करोड़ दे देंगे। अब इंटरेस्ट क्या होगा, 11% से हम पुल करेंगे, मार्केट का रेट तो इतना ही है। तो इससे पुल करने पर हमें पता चला 104.22 करोड़ हमें पैसा मिलना था, पर हमें तो पैसा मिला 100 करोड़। तो आप बोलोगे अच्छा फाइनेंशियल लाइबिलिटी 104.22 होगा ये तो, क्योंकि फेयर वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी तो इतना ही है।
फेयर वैल्यू फाइनेंशियल लायबिलिटी इतना है, तो बोलोगे 100 करोड़ आया पर फाइनेंशियल लायबिलिटी 104.2 करोड़, तो बचा कुछ इक्विटी होगा, वैसे ही बोलोगे क्योंकि फाइनेंशियल लायबिलिटी के साथ तो इक्विटी होता है, पर यहाँ पर लायबिलिटी बैंक से भी ज्यादा हो गया तो इक्विटी कहाँ से होगा, यानी जितने पैसे लिए नहीं उससे ज्यादा हमने, उससे ज्यादा हम पैसे की ऑब्लिगेशन आ गई हमारी। यानी कहने का मतलब ये है बैंक में पैसे आए 100 करोड़ रुपए, लेकिन फाइनेंशियल लायबिलिटी है 104.22 करोड़, तो नुकसान हो गया ना हमारा। तो जो नुकसान हो गया वो नुकसान नहीं मान रहे हम, उसे क्या मान रहे पता है कि प्रीमियम है ये, हमने जो प्री पेमेंट ऑप्शन लिया है ना, ये प्री पेमेंट ऑप्शन का प्रीमियम हमने दिया है और इसे हम एसेट मानेंगे, क्योंकि जब भी आप प्रीमियम देते हो ऑप्शन में वो आपका एक डेरिवेटिव एसेट की तरह होता है, तो इसे हम प्री पेमेंट ऑप्शन मानते हुए इसे एसेट मानेंगे 4.22 करोड़ का, ये एक एसेट बन जाएगा हमारा। क्यों? क्योंकि एक अधिकार मिला है हमें। क्या अधिकार मिला है कि हम जब चाहे एग्जिट मार सकते हैं 103 करोड़ देके, है ना। तो ये अधिकार का हमने इतना पैसा देखा जाए तो दिया है, यानी कहने का मतलब देखा जाए तो हमें 104.22 करोड़ ही पैसा मिला, समझिए आप, बैंक में इतना ही पैसा आया और लाइबिलिटी भी इतना ही दिखाया हमने। फिर हमने अधिकार खरीदने के लिए प्री पेमेंट ऑप्शन, अधिकार खरीदने के लिए 4.22 दे दिया बैंक से। आप ऐसे समझ सकते हो, दो एंट्री पास कर दो, पर चलिए तो समझाने के लिए था, आप चाहो तो ऐसे समझ सकते हो, मतलब बाद में हमने 4.22 करोड़ अधिकार खरीदने के लिए दे दिया। तो अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देखिए बैलेंस शीट में आपको दिखा रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पर अमाउंट रिसीव्ड हुआ 100 करोड़, लाइबिलिटी इतने का है, तो 4.22 एडिशनल आपका लाइबिलिटी इनकर हो रहा है, क्यों? क्योंकि ये आपका प्री पेमेंट ऑप्शन का अपने अधिकार खरीदा है, premium paid to buy pre payment option. हम इसे बैलेंस शीट में कैसे उतारेंगे? 100 करोड़ पैसा आया लेकिन लाइबिलिटी 104.22 करोड़ दिखाएंगे, तो बाकी का जो 4.22 करोड़ है मान रहे पैसा दे रहे, प्रीमियम दे रहे अधिकार खरीदने का, जो कि हमारा फाइनेंशियल एसेट है। अब ये जो फाइनेंशियल लाइबिलिटी है इसमें हर साल 11% जो मार्केट का रेट है उससे इंटरेस्ट चढ़ेगा और माइनस आपका क्या होगा, रीपेमेंट होगा। हर साल हम रीपेमेंट करेंगे ना 12 12 का, तो इंटरेस्ट चढ़ेगा रीपेमेंट, इंटरेस्ट चढ़ेगा रीपेमेंट, ये सिलसिला आपका चलता रहेगा सिक्स ईयर तक और एंड में ये जीरो हो जाएगा, है ना। और हर साल का कैरिंग अमाउंट भी हमें मिल रहा है। देखिए फर्स्ट ईयर का कैरिंग अमाउंट इतना है, सेकेंड ईयर का कैरिंग अमाउंट इतना है, थर्ड ईयर का कैरिंग अमाउंट ये रहा, फोर्थ ईयर का कैरिंग अमाउंट ये रहा, फिफ्थ ईयर का कैरिंग अमाउंट ये रहा, सिक्स्थ ईयर का कैरिंग अमाउंट ये रहा। तो मेरी बात सुनिए, मेरी बात ध्यान से सुनिए। स्टार्टिंग में तो 4.22 करोड़ हम अपना मान लेंगे फाइनेंशियल एसेट प्रीपेमेंट का, लेकिन फिर उसके बाद हर साल हम उसको चेक करेंगे कि फेयर वैल्यू कितना प्रीपेमेंट ऑप्शन का, कैसे पता चलेगा। देखिए फर्स्ट ईयर में हमारी लाइबिलिटी कितने की है, 103.68 की लाइबिलिटी है, पर हम चाहे तो 103 करोड़ देके एग्जिट मार सकते हैं, हम चाहे तो 103 करोड़ देके एग्जिट मार सकते हैं ना यहाँ पर।
तो आप मेरी बात समझिए, स्टार्टिंग में तो जो पे करोगे वही फाइनेंशियल एसेट है, पर बाद में आपको फेयर वैल्यू मेजर करना पड़ेगा फाइनेंशियल एसेट का। इतना लाइबिलिटी है पर 103 करोड़ देके एग्जिट मार सकते हैं, यानी देखा जाए तो 0.68 का हमारा फायदा दिख रहा है कि हमें 103.68 देना ही नहीं पड़ेगा, 103 देने से काम बन जाएगा। तो 0.68 हम मानेंगे carrying amount of pre payment option, और आपका बाकी फेयर वैल्यू डिक्रीज हो गया जो कि पीएल में जाएगा 3.54। यानी हम यहाँ पर प्री पेमेंट ऑप्शन का इतना फेयर वैल्यू डिक्रीज दिखा देंगे और नया रिवाइज कैरिंग अमाउंट आएगा 0.68 का। ये कैसे पता चला? कैरिंग अमाउंट इतना है लाइबिलिटी, लेकिन इतना देने से काम बन जाएगा, तो 0.68 हमारा फायदा दिख रहा है। फिर नेक्स्ट ईयर कैरिंग अमाउंट इतना है 103.08, पर 103 देने से काम बन जाएगा, तो 0.08 आपका प्री पेमेंट ऑप्शन हो गया, हमारा फायदा इतने का है, तो इतने का कैरिंग अमाउंट हो जाएगा और बाकी फेयर वैल्यू डिक्रीज दिखा देंगे हम, पीएल में चार्ज कर देंगे। अब नेक्स्ट ईयर तो आपका कैरिंग अमाउंट कम है, तो 103 दे के एग्जिट मार के तो घाटा है, तो हम यहाँ पर प्री पेमेंट ऑप्शन नील ही दिखाएंगे क्योंकि ओवरराइड कर जाएगा, तो आगे जाके प्री पेमेंट ऑप्शन नील हो जाएगा। तो ये तो मैंने अपने हिसाब से समझा दिया, अब आईसीए के हिसाब से आपको एग्जाम में क्या प्रेजेंट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने लिखा जीरो ईयर में तो 4.22 करोड़ का प्री पेमेंट ऑप्शन होगा, है ना, क्योंकि अमाउंट 100 करोड़ रिसीव हुआ, लाइबिलिटी 104.22 का। अब हर साल फर्स्ट ईयर एंड में कैरिंग अमाउंट इतने का है, पर 103 देना पड़ेगा हमें सेटल, तो हम इतने का फायदा दिख रहा है, तो ये fair value pre payment option हर साल का हमने निकाल के मैंने यहाँ पर दिखाया। पर थर्ड ईयर से ऑप्शन जो है वो आउट ऑफ द मनी हो जाएगा, क्योंकि लाइबिलिटी कम है कैरिंग अमाउंट की और हमें ज्यादा देना पड़ेगा एग्जिट मारने के लिए। तो ये प्री पेमेंट ऑप्शन अब कोई काम का नहीं रहा, अब ये आउट ऑफ द मनी हो गया, बेकार हो गया। तो आगे जाके थर्ड फोर्थ ईयर में प्री पेमेंट ऑप्शन बेकार हो गया, तो उसका फेयर वैल्यू भी जीरो होगा। अब ये हमने समझा। अब आईसी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या करना आपको एग्जाम में। एग्जाम में आप ऐसे टेबल बनाएगा, बैलेंस शीट मत बनाएगा, वो समझाने के लिए था। तो टेबल में आप देखिए ये सारे कैश फ्लोज जो मैंने दिखाए थे, ये सारे कैश फ्लोज लिखे हुए है ना, और इन सबका प्रेजेंट वैल्यू ये और कुछ नहीं है जो 104.22 आया था। ये आप ऐसे दिखाओ प्रेजेंट वैल्यू में सबको दिखा दो, या फिर 104.22 इतना, ये वाला कॉलम इतना काम का नहीं है। फाइनेंस कॉस्ट हमें कहाँ से मिला, ये रहा जो हम निकाला था ना हर साल हमने फाइनेंस कॉस्ट, तो फाइनेंस कॉस्ट तो हर साल निकाल ही लोगे, है ना, ये अब निकाल लोगे कैसे, 104.22 में 11% लगाना ये आएगा, फिर माइनस ट्वेल्व करना क्लोजिंग कैरिंग अमाउंट आ जाएगा, फिर वापस से 11% लगाना, माइनस आप है ना 12 का पेमेंट दिखाना, तो क्लोजिंग कैरिंग अमाउंट आपका आ जाएगा ये सारा, ये सारा कैरिंग अमाउंट आ जाएगा। आप बोलोगे सर ये आपने नहीं निकाला था, मैंने भी निकाला था। ये देखिए ये जो हाईलाइटेड है ना, यही कैरिंग अमाउंट जो मैंने यहाँ पर निकाला था, ये रहा। तो आप ये आराम से निकालोगे, कैरिंग अमाउंट सारा आप आराम से निकालोगे। अब हमें कैरिंग अमाउंट सारा पता है हर साल का, ये रहा, है ना, और हमारा एक्सरसाइज प्राइस और प्रीपेमेंट तो इतना ही रहेगा 103। अगर हम चाहे तो 103 देके कभी भी एग्जिट मार सकते हैं। तो ये क्या है, ये carrying amount of financial liability every year का, और ये हमारा प्री पेमेंट ऑप्शन है।
प्री पेमेंट ऑप्शन 103 103 हर साल का, और ये हमारा कैरिंग अमाउंट जो हमने मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है। हम इन दोनों का कंपैरिजन करके एग्जाम में दिखाएंगे और डिफरेंस परसेंटेज बता देंगे, है ना। कुछ नहीं, इन दोनों का फर्क कितना पॉइंट सिक्स एट है, है ना। तो point six eight divide by hundred three into hundred आप करोगे आपका आ जाएगा। हंड्रेड थ्री नहीं, हंड्रेड थ्री पॉइंट सिक्स एट करोगे आप, पॉइंट सिक्स एट डिवाइड बाय ये कैरिंग अमाउंट से hundred three point six eight into hundred कर लीजिए, तो आपका ये डिफरेंस आ जाएगा। और अब आप बोलोगे कि जबकि ये डिफरेंस जो है ये टू परसेंट आईसीए ने टू परसेंट माना, मैं आपको अभी ज्यादा लॉजिक नहीं दे रहा, अभी आपको मैं एग्जाम ओरिएंटेड करा रहा हूँ, तो टू परसेंट से ज्यादा आपका अगर डिफरेंस नहीं होगा तो हम उसे क्लोजली रिलेटेड मानेंगे। मतलब मान रहे कि जो आपका प्री पेमेंट ऑप्शन है, है ना, जो आपका डेरिवेटिव है इसमें एम्बेड, ये तो एम्बेडेड डेरिवेटिव हो गया प्री पेमेंट ऑप्शन, और ये आपका क्या है, नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट। तो दोनों देखा जाए तो क्लोजली रिलेटेड है क्योंकि दोनों में ज्यादा फर्क ही नहीं है, है ना। तो ज्यादा फर्क नहीं है, मैक्सिमम वन पॉइंट थ्री परसेंट का एक जगह फर्क है। तो आईसीए कहता है टू परसेंट से कम फर्क हो तो क्लोजली रिलेटेड मान लेना उसे, और सेपरेशन करने की जरूरत नहीं है। यानी if difference less than two percent then closely related मानना, no need to separate embedded derivative from host contract, और दोनों में एफबीटीपीएल अकाउंटिंग कर दीजिएगा। ये आपको तो ये हमें लिख देना है यहाँ पर, और ये टेबल आपको बना देना है। तो मुझे उम्मीद है ये दोनों टेबल अब आप आराम से बना दोगे। मैंने तो अपने हिसाब से समझा, पर ऐसे करोगे तो शायद क्या पता आईसीए फुल मार्क्स ना दे। अब ये टेबल दोनों बना दीजिएगा, बेटर रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। रिवीजन है तो फटाफट ऐसे समझाऊंगा, इससे ज्यादा डिटेल नहीं जा सकता मैं। नेक्स्ट illustration 14 ये रिमूव हो चुका है, तो ये मैंने कराया है ऑलरेडी, जो मेरा रेगुलर रिवीजन है उसमें मैंने कराया है। तो ये आप चाहो तो वहां पर देख सकते हो, क्वेश्चन रिमूव हो चुका है। ऐसा सिमिलर क्वेश्चन एक और है आपका, अभी यहाँ पर illustration 15 मिलेगा मैं, है ना। और ये एक्चुअली नंबरिंग बदल चुका है। एक और क्वेश्चन मैं आपको क्वेश्चन बैंक में ले चलता हूँ। हाँ, ये रहा illustration 14, अब ये रिमूव हो चुका है, तो ये कराया हुआ भी आप चाहो तो देख सकते हो, मैंने 13 तो करा ही दिया। और illustration 14 जो कि पहले illustration 15 हुआ करता था ओल्ड एसएम में, ये ऑलरेडी आपका यूट्यूब में अपलोडेड है, है ना। और ये उसी लिंक से आप कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप उसी से ये वाला कर लीजिएगा, मैं अभी नहीं कराऊंगा, आप उसी से कर लीजिएगा। एक सेपरेट वीडियो अपलोडेड है, मैं आपको भी कराऊंगा illustration 15 जो पहले illustration 16 हुआ करता था, और ये जो एक क्वेश्चन रिमूव हुआ है ना उसी से रिलेटेड है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है फॉर एग्जाम, मैं आपको ये अभी सॉल्व करवा दूंगा। तो डेरिवेटिव में बस ये क्वेश्चन अभी मुझे आपको कराना है, फिर डेरिवेटिव में और क्वेश्चन नहीं रहेगा कराने को।
चलिए तो फिर हम स्टार्ट करते हैं foreign currency embedded derivative illustration 15 discuss करना। कंपनी ए एक इंडियन कंपनी है जिसकी फंक्शनल करेंसी रुपी है और वो एंटर करती है to purchase machinery from an unrelated local supplier company B. Company B की भी फंक्शनल करेंसी रुपी है, कंपनी ए की फंक्शनल करेंसी रुपी है, कंपनी बी दोनों की फंक्शनल करेंसी रुपी है। However the contract is denominated in dollar. तो हमने कंसेप्ट रिवीजन नोट्स में पढ़ा था कि अगर मान लीजिए दोनों में से कोई एक पार्टी का फंक्शनल करेंसी डॉलर होता है और डॉलर में कॉन्ट्रैक्ट करते तब हम उसमें उस कॉन्ट्रैक्ट को सेपरेट नहीं करते, हम उसे क्लोजली रिलेटेड मानते। बट यहाँ पर तो कंपनी ए कंपनी बी दोनों की रुपी है पर वो डॉलर में कर रहे हैं और मशीनरी कोई क्रूड ऑयल वगैरह भी नहीं कि जहाँ पर मशीनरी पे मैंडेटरी है कि आपको है ना डॉलर में ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा। और ऐसा भी नहीं रुपी फंक्शनल करेंसी तो हमारी फंक्शनल करेंसी रुपी ऐसे भी नहीं कि बहुत इन्फ्लेटेड या डिफ्लेटेड है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन है कि हमें दूसरी करेंसी में ट्रांजेक्शन करना पड़े। तो ये साफ सब हमें इंडिकेट करता है, मैंने कंसेप्ट रिवीजन में पढ़ाया था तीन चार पॉइंट, जिससे हमें साफ साफ इंडिकेशन मिलता है कि यहाँ पर हमें ये क्लोजली रिलेटेड नहीं है और हमें सेपरेट करना चाहिए डेरिवेटिव और नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट को। तो अभी तक तो आपको पता ही नहीं अब इसमें नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट या डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। देखिए मशीनरी खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट करना और बाद में रियल में डिलीवरी लेना, मशीनरी खरीदना एक Non Financial item है और Non Financial item में अगर आप सेटलमेंट नहीं करते हो, डिलीवरी लेते हो, तो वो एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। वन आवर फोर्टी फाइव मिनट का कंसेप्ट रिवीजन में भी समझाया हुआ ये चीज। और लेकिन आप मशीनरी खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, ये तो नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है, है ना, लेकिन आप इसमें डॉलर को अटैच कर रहे हो, ये डॉलर को अटैच करना क्या हो गया, ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट हो गया, क्योंकि डॉलर अंडरलाइंग अगर डॉलर फ्लक्चुएट करेगा तो कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू भी फ्लक्चुएट करेगा। तो हमें ये पता चला कि यहाँ पर एम्बेडेड डेरिवेटिव का केस है, यानी फॉरेन करेंसी एम्बेड हुआ हुआ है, है ना। अब आगे देखते हैं, payment is due to company B on delivery of the machinery. Payment आपका कंपनी को किया जाएगा। ऑर्डर कब किया है कंपनी ए ने कंपनी बी को नाइन सितंबर को ऑर्डर किया और डिलीवरी और पेमेंट कब होगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को होगा, है ना। और कितना पेमेंट होगा, टेन लाख डॉलर का पेमेंट होगा, टेन लाख डॉलर, जबकि ए और बी दोनों इंडियन कंपनी है, दोनों इंडिया में रहती है। अब देखिए फॉरवर्ड रेट आपका जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, नाइन सितंबर को कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, नाइन सितंबर के डेट में आपका फॉरवर्ड रेट मिल रहा है कौन सा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर फॉरवर्ड रेट, क्योंकि पेमेंट तो उस दिन होना है। यानी देखा जाए तो मैं यहाँ पर नाइन सितंबर को खड़ा हूँ, है ना, और फॉरवर्ड रेट मुझे मिल रहा है नाइन सितंबर के डेट में, फॉरवर्ड रेट मुझे मिल रहा है सिक्सटी सेवन पॉइंट एट। तो देखा जाए तो यहाँ पर चाहता तो कंपनी ये क्या कर सकता था, कंपनी ए कंपनी बी को बोलता है रुपया में बिलिंग कर दे, जबकि फ्यूचर डेट में पेमेंट होना है तो फ्यूचर डेट का जो फॉरवर्ड रेट है उसके हिसाब से रुपया में पेमेंट करवा के ले लेना, क्योंकि टेन लाख डॉलर पेमेंट करना है। 67.8 दिसंबर जब पेमेंट होगा तब का फॉरवर्ड रेट है, क्योंकि आज तो तब का स्पॉट रेट नहीं जान सकते, तो आज के डेट में उस दिन का फॉरवर्ड रेट इतना है, तो देखा जाए तो इस अमाउंट में रुपी में बिलिंग हो सकता था, बट इसमें बिलिंग नहीं हुआ है, हुआ तो आपका डॉलर में बिलिंग है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर ये हाइब्रिड कॉन्ट्रैक्ट को क्या करेंगे, सेपरेट करेंगे। कैसे करेंगे, सबसे पहले देखिए हाइब्रिड कॉन्ट्रैक्ट है क्या। कंपनी ए मशीनरी बाई करेगा कंपनी बी से और उसको डॉलर देगा टेन लाख रुपीस। तो अब मैं इसे क्या लिखूंगा, मैं यहाँ पर नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट और डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट मैंने दो लिखा हुआ है, मैं सेपरेट कैसे करूंगा देखिए, मैं कहूंगा कंपनी ए बाई करेगा मशीनरी, ठीक है, मशीनरी बाई करेगा और बदले में क्या देगा, आप बोलेगा टेन डॉलर, टेन लाख डॉलर देगा बदले में, है ना। तो क्या मैं एक काम करता हूँ, मैं इस टेन लाख डॉलर को यहाँ पर लिख देता हूँ, क्योंकि डॉलर टेन लाख देना इस बार डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट, मतलब कहने का मतलब ये नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट क्या मशीनरी बाई करना और डॉलर टेन लाख पे करना है, पे करना है कि रिसीव करना, पे करना है, पे करना है हमें, है ना। मशीनरी रिसीव होगा, डॉलर टेन लाख पे करना, और डॉलर टेन लाख पे करना आपका डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। तो मैंने एक तरफ इधर मशीनरी बाई किया यानी रिसीव होगा। ध्यान रखिए जो भी हम रिसीव करते वो बाई होता है और जो भी हम पे करते वो सेल होता है, देखा जाए तो। तो यहाँ पर डॉलर सेल समझिए, क्योंकि मैं आईफोन अगर बाई करूंगा तो आईफोन मेरे घर आएगा, अगर मैं आईफोन सेल करूंगा तो आईफोन मेरे घर से जाएगा। तो जो हम बाई करते वो हमारे घर आता है, जो हम सेल करते वो हमारे घर से जाता है। तो टेन लाख डॉलर तो हमारे घर से जाएगा, हम पे करेंगे, मतलब हम टेन लाख डॉलर सेल कर रहे हैं। तो मैंने इसलिए आपको समझाया डॉलर सेल है और इधर मशीनरी बाई है। अब हम क्या करेंगे, अब जैसे मैंने आपको कहा था इक्विवेलेंट अमाउंट बनता है six, six lakh, six crore seventy eight lakh rupees equivalent amount बनता है फॉरवर्ड रेट के हिसाब से। तो हम ये लॉजिकली समझ लेंगे, हम बोलेंगे कि इसके जगह पे billing six seventy eight double zero triple zero में हो सकता था उस दिन का फॉरवर्ड रेट के हिसाब से थर्टी फर्स्ट दिसंबर का, है ना, सिक्सटी सेवन पॉइंट एट करके इसमें बिलिंग हो सकता था। तो हम ये समझ लेंगे यहाँ पर कि चलो ठीक है मशीनरी बाई हो रहा है और जो मशीनरी बाई हो रहा है और पेमेंट जो है वो रुपी में ही हो रहा है सिक्स सेवेंटी एट लाख का, है ना, पर रियल में तो नहीं हो रहा है। तो ये पेमेंट को काटेगा कौन, रिसिप्ट सिक्स सेवेंटी एट लाख रुपीस। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया, आपको एक तरफ दिख रहा है, एक तरफ मैंने बोला कि मैं पे करूंगा सिक्स सेवेंटी एट लाख रुपीस और एक तरफ मैंने लिखा मैं रिसीव करूंगा सिक्स सेवेंटी एट लाख रुपीस। तो ये वाला और ये वाला तो ऐसे भी कट गया, और मशीनरी बाई करना है और डॉलर टेन लाख पे करना है। तो मेरा ये मैट्रिक्स इस टाइप का बन गया कि ये दोनों है और ये तो अपने आप ही कट जाएगा। ये मैंने जबरदस्ती का डाला है यहाँ पर, पता है क्यों, ताकि मैं नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट अलग कर सकूं, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट को अलग कर सकूं। तो अब मैं, अब ये वाला फिगर तो मुझे यहाँ से मिल गया जो मैंने निकाला था, है ना। तो यहाँ पर अब आपको समझ में आ गया, अब ये मेरा प्योरली नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट हो गया, जहां पर मैं मशीन बाई करूंगा और रुपया जो मेरा फंक्शनल करेंसी वही मैं पे करूंगा। ये मेरा प्योरली नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। और इधर अब देखिए, इधर मैं क्या करूंगा, रिसिप्ट रुपी, रिसीव कोई भी चीज होना मतलब बाई, यानी बाई होगा। यहां पर क्या हो रहा है, रुपी बाई करने का कॉन्ट्रैक्ट है, डॉलर सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट है, यानी यहां पर मैंने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया है टू सेल डॉलर, और डॉलर सेल करने का मतलब बाई रुपी, है ना। ये नहीं लिखने से भी चलेगा। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया टू टू सेल डॉलर, यानी एक नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है बाई मशीनरी और एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है टू सेल डॉलर, यानी forward contract to sell dollar at thirty first December को, ठीक है, दोनों सेम डेट का रहेगा। तो ये हो गया। अब ये प्योरली आपका क्या हो गया, एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ये आपका प्योरली आपका एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट हो गया ये। तो एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट का हम क्या करते हैं, इनिशियल रिकॉग्निशन कुछ नहीं होता है। एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट में जब डिलीवरी होता है तभी उसका हम एंट्री पास करते हैं। तो देखिए जब मशीनरी हमें थर्टी फर्स्ट दिसंबर को डिलीवरी हो जाएगा, डिलीवरी डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, उस दिन हम दिखा देंगे मशीनरी अकाउंट में टू पेएबल। पेमेंट तो अभी तक किया नहीं, जब पेमेंट करेंगे ठीक है उस दिन करेंगे, पर एक बार पेएबल क्रिएट कर दिया, machinery account debit to payable six crore seventy eight lakh rupees, ये मैंने दिखा दिया। तो आपका एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट का तो एंट्री पास हो गया, machinery account debit to payable rupees six seventy eight lakh, ये रुपी में है। अब यहां पर आप देखिए, यहां पर आपका थोड़ा खेल है। यहां पर क्या खेल है, यहां पर आपको देखिए क्वेश्चन ने दिया हुआ है थर्टी सितंबर भी बीच में आएगा, क्योंकि नाइन सितंबर को कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, थर्टी सितंबर भी बीच में आएगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर भी बीच में आएगा। हम क्या करते हैं, रिपोर्टिंग डेट में जो भी हमारा डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट रहता है उसको रीमेजर करते हो, देखते हैं पोटेंशियली फेवरेबल अनफेवरेबल के हिसाब से derivative financial asset financial liability वगैरह हम बनाते हैं। तो यहाँ पर हम मानते हैं कि क्वार्टरली रिपोर्टिंग हो रहा है, क्वार्टरली रिपोर्टिंग हो रहा है, और ये भी आपका रिपोर्टिंग पीरियड एंड है और ये भी आपका रिपोर्टिंग पीरियड एंड है, मतलब थर्टी सितंबर भी रिपोर्टिंग पीरियड एंड है हमारा, हम ये मान रहे हैं। तो देखिए हमने कॉन्ट्रैक्ट क्या किया हुआ है, हमने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है यहाँ पर टू सेल डॉलर, यानी टेन लाख डॉलर सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, किस रेट में, सिक्सटी सेवन पॉइंट एट में, है ना। नाइन सितंबर को तो हम करेंगे, तो नाइन सितंबर को हमने ये यहां पर मैं लिख देता हूं dollar sell contract at rupees sixty seven point eight पर डॉलर, और ये टेन लाख का डॉलर सेल कॉन्ट्रैक्ट है, ये हमने किया। तो मतलब मैं अगर यहां पर बनाऊं इस तरीका का चार्ट, ये है नाइन सितंबर और यहां पर बीच में आएगा थर्टी सितंबर। तो मैंने नाइन सितंबर को यहां से बैठे बैठे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया है, कब का, थर्टी फर्स्ट दिसंबर का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया मैंने थर्टी फर्स्ट दिसंबर का डॉलर सेल करने का, कितना, ten lakh dollar at rupees.
67.8, ठीक है। अब क्या हुआ, मैं यहाँ से भागते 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 यहाँ पहुँच गया, यहाँ पहुँच गया मैं, और यहाँ मैं पहुँच गया थर्टी सितंबर को। अब थर्टी सितंबर को जब मैं पहुँचा तो थर्टी सितंबर को मुझे दिखा कि दिसंबर का फॉरवर्ड रेट जो है वो 67.5 हो गया है। तो पोटेंशियली अब मैं 67.5 में मैंने तो सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट किया है 67.8 में, और मैं चाहूँ तो पोटेंशियली मैं 67.5 में इसे बेच पाऊँगा, मतलब खरीद पाऊँगा, सॉरी, मतलब 67.8 में डॉलर सेल का कॉन्ट्रैक्ट है, और मैं थर्टी सितंबर को देख रहा हूँ कि यहाँ पर थर्टी फर्स्ट दिसंबर का फॉरवर्ड रेट हो गया कितना, 67.5। तो मैं मन मन खुश हो रहा हूँ, कैसे पता है कि 67.8 में तो डॉलर सेल का कॉन्ट्रैक्ट है, और मैं अब इस सौदे को काटने के लिए 67.5 में सौदा काट पाऊँगा मैं, यानी डॉलर को सौदा काटने के लिए डॉलर को मैं बाई कर पाऊँगा। 10 लाख डॉलर एट रुपीस 67.5 में मैं सौदे को काट पाऊँगा। तो मेरा 10 लाख डॉलर पे प्रॉफिट आ रहा है ना, क्योंकि बाई कम में होगा एंड सेल ज्यादा में होगा। तो 10 लाख डॉलर पे पॉइंट थ्री करके प्रॉफिट आ रहा है, यानी रुपीज 3 लाख का प्रॉफिट आ रहा है। ये प्रॉफिट रियल में नहीं, पोटेंशियल प्रॉफिट है। मतलब अभी तक तो मैच्योरिटी हुआ ही नहीं, अभी तो थर्टी सितंबर है। तो थर्टी सितंबर को मुझे पोटेंशियल प्रॉफिट दिख रहा है कितने का, 3 लाख रुपीस का। तो मैं थर्टी सितंबर को एंट्री पास करूँगा, derivative financial asset 3 lakh rupees का टू पीएल। डेरिवेटिव हमेशा पीएल में जाता है, एफबीटीपीएल अकाउंटिंग ही होता है। तो ये एक एंट्री मैं पास करूँगा थर्टी सितंबर को। अब क्या हुआ, वापस से मान लीजिए मैंने 67.5 तक में अब खरीदने का, ये मान लीजिए मेरा कॉन्ट्रैक्ट, चलिए, एंड ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ। अब वापस से, लेकिन रियल ये तो पोटेंशियल मैंने लिखा है, ये तो पोटेंशियल है मेरा, है ना, ये पोटेंशियल है, मैं कर सकता हूँ ऐसा। लेकिन जब मैं रियल में थर्टी फर्स्ट दिसंबर में आया तो 67 हो गया तब। तो मैंने देखा यहाँ पर, अच्छा रियल में जो हुआ कहानी, रियल कहानी क्या हुआ पता है, डॉलर सेल कॉन्ट्रैक्ट था 10 लाख डॉलर एट 67.8, लेकिन अब रियल में 67 हो गया, तो मैं सौदे को रियल में काट सकता हूँ, 10 लाख डॉलर को 67 में सौदे को काट सकता हूँ मैं, यानी बाई कर सकता हूँ। तो रियल में मेरा फायदा क्या हो गया, 10 लाख इंटू पॉइंट एट, यानी 8 लाख का फायदा हो गया मेरा रियल में, है ना। तो ओवरऑल देखा जाए तो मेरा रियल में फायदा हुआ 8 लाख रुपीस का। कैसे, 67.8 में बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया था, लेकिन अब 67 में सौदा कट जाएगा, यानी पॉइंट एट यानी 8 लाख का फायदा है, जिसमें 3 लाख का फायदा तो मैंने ऑलरेडी दिखा दिया है, 3 लाख प्रॉफिट ऑलरेडी दिखा दिया, बुक कर दिया, तो यानी 5 लाख का और प्रॉफिट दिखा देंगे। Derivative financial asset to PL 5 lakh और दिखा देंगे यहाँ पर, ये मैंने 5 लाख और दिखा दिया, तो ये मेरा दो एंट्री हो जाएगा, है ना। तो मेरा दो एंट्री यहाँ पर इतना लिखना नहीं, मैं आपको बस समझाने के लिए बता रहा हूँ। एक तो मेरा ये एंट्री थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हो गई, थर्टी सितंबर को क्या होगा, derivative financial asset to PL तीन लाख रुपए, और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को derivative financial asset to PL पांच लाख रुपए, क्योंकि आठ लाख में तीन लाख हटा दो। अब इनका आंसर मैं दिखा देता हूं आपको। देखिए derivative financial asset to PL तीन लाख रुपए थर्टी सितंबर को पास हुआ। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को फिर से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट यानी डेरिवेटिव एसेट ही हुआ, derivative financial asset to PL आपका पांच लाख रुपया हो गया। अब ये जो आपका है इसको हम क्या करेंगे, प्रॉपर्टी प्लांट यानी ये पैसा तो हमें मिलेगा देखा जाए तो, ये पैसा हमें मिलेगा ओवरऑल देखा जाए तो, तो इसे हम क्या करेंगे, हम दो चीज कर सकते हैं यहाँ पर। एक तो हम क्या कर सकते हैं, हम ये मानेंगे कि हमें पैसा मिल जाएगा, जो डेरिवेटिव में हमने आठ लाख रुपए जीता है ये पैसा कैश में आ जाएगा, cash to derivative financial asset दिखा देंगे आठ लाख रुपया, एक ये वाला हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो पेबल हमें करना है ये पेबल टू कैश भी हम कर देंगे कितना, सिक्स सेवेंटी एट लाख रुपीस, क्योंकि मशीनरी का पेमेंट करना है ना, ये पेमेंट हम सिक्स सेवेंटी एट लाख रुपीस ये पेमेंट हम कर देंगे। तो ये एंट्री हम पास कर सकते हैं। पर आईसीएआई ने क्या एंट्री पास किया मैं आपको दिखा देता हूँ। आईसीएआई कहना चाहता है कि आप प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को तो सिक्स सेवेंटी एट लाख रुपीस में ही दिखाओगे, है ना। आप क्या करो, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का नाम का आठ लाख रुपया रिवर्सल कर दो और उसको क्रेडिटर के साथ एडजस्ट कर दो। यानी आप ये मानो कि क्रेडिटर को आपको सिक्स सेवेंटी लाख रुपीस देना है, जो कि थोड़ा सा कम हजम होता है। मतलब अल्टीमेटली इन्होंने इन्होंने अल्टीमेटली किया क्या, इस दो की जगह पे इन्होंने कहा कि जो आपका डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट जो आपका क्रिएटेड है ना, इसको आप ट्रेड पेबल के साथ एडजस्ट कर दो। जो पेबल है ना, payable to derivative financial asset कर दो आठ लाख आठ लाख, तो आपका अल्टीमेटली पेबल जो सिक्स सेवेंटी एट लाख का है वो अब एट लाख से कम हो जाएगा। तो मशीनरी तो आपका सिक्स सेवेंटी एट लाख का रहेगा ही, पर पेबल आपका सिक्स सेवेंटी लाख का हो जाएगा और पीएल में तो जो आठ लाख है वो रह गए। तो अल्टीमेटली एक सिंगल एंट्री क्या बनेगा, मशीनरी सिक्स सेवेंटी एट लाख तो पेएबल सिक्स सेवेंटी लाख, और आप बाकी का आप है ना ये जो रिवर्सल कर रहे हो डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट जो है आठ लाख, आप ऐसे दिखा दो। तो ये वाला एंट्री आप थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लीजिएगा, मैंने अपने एंगल से भी समझा दिया है, एंड ये वाला एंट्री आप बस देख लीजिएगा जो आईसीएआई ने पास किया। बाकी पूरा मैंने आपको समझा ही दिया ओवरऑल, ये दोनों एंट्री मैंने समझा ही दिया आपको। और अगर आप है ना डिटेल में एंट्री करते तो, तो भी चलेगा, आप इसे अलग से दिखाओ, इसे पेएबल टू कैश अलग से दिखा देना और इसका आप डिटेल में अलग से दिखा देना, ये चार एंट्री तो भी चलता है। बट मैं कहूँगा ठीक है मेरा वाला मत दिखाओ, मेरा वाला ज़्यादा परफेक्ट है उल्टा, पर मेरा वाला ना दिखा के आप एक काम करो आईसीएआई वाला रट लो, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये बस एक रट्टा मारना है, ये दो तो आपको समझ में आ गया है ना। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन अभी पूरा क्लियर हो गया होगा अच्छे से।
तो illustration 15 कंप्लीट करने के बाद अब, अ, रिकग्निशन डी रिकग्निशन के अंदर हमने जो हमारा 1 आवर 45 मिनट्स वाला वीडियो वहाँ पर regular way purchase and sale से रिलेटेड एक क्वेश्चन कराया था, वो इंपॉर्टेंट है, जैसे यहाँ पर भी क्वेश्चन है वैसा, एंड वो वहीं पर करवा दिया था तो फिर से नहीं कराऊंगा। और यहाँ पर ऐसा कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। illustration 12 एक है, वो कर सकते हैं तो वो एक सेपरेट वीडियो में कराने की कोशिश करूंगा, अदरवाइज यूट्यूब में, अ, रेगुलर वाले में ऑलरेडी ये क्वेश्चन अवेलेबल है, करवाया हुआ है, एंड नहीं तो मैं कोशिश करूंगा सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करने की। और comprehensive illustration and test knowledge यहाँ पर जैसे कि पहले ही डिस्कस हुआ था टेलीग्राम में, हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि उसका एक सेपरेट वीडियो है जिसके अंदर सारे कंप्रहेंसिव इलस्ट्रेशन और टेस्ट योर नॉलेज के क्वेश्चन है, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। तो अब बचता कुछ भी नहीं है। एंड अब क्वेश्चन अभी जो MTP RTP के क्वेश्चन है उसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे आपको एक दिख रहा होगा ये सेल्टर लिमिटेड से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, एंड ऐसे ही सेम क्वेश्चन का यूट्यूब में मैंने वीडियो डाला हुआ है, बस उसका नाम अलग है, तो वो वीडियो भी मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, सेल्टर, और उसका लिंक दे दूंगा, वो वीडियो देख लीजिएगा, तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाएगा वहां पर। एंड इसके अलावा भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे ये वाला इम्पेयरमेंट का, इसका भी लिंक मैं दे दूंगा टेलीग्राम में, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, हो जाएगा। इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से हो जाएगा, यूट्यूब में ऑलरेडी प्रोवाइडेड है। हेज अकाउंटिंग का भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आपका हो जाएगा। और ये तो सिंपल क्वेश्चन है, इसको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एंड ठीक है, तो यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ है तो वो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से कर लीजिएगा। So that's enough for this video. अब हम और यहाँ पर कंटिन्यू नहीं करेंगे, एंड uh, जितना पॉसिबल हुआ उतना मैंने करवा दिया। ऑलरेडी काफ़ी सोर्सेस है हमारे, कंटेंट है यूट्यूब में, एंड वहाँ से आप कवर कर ही लिया होगा आपने, आई होप सो आप, एंड आपका एग्ज़ाम जरूर बहुत ही अच्छा होगा। चलिए, थैंक यू सो मच।